Hi everyone, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज की वीडियो में हम क्या सीखेंगे? आज का जो वीडियो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है बिकॉज ये है क्लास टेंथ की हिंदी की कविताओं का revision वीडियो। कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा revision, यही है हमारे इस वीडियो का मोटिव। तो चलिए विदाउट डिले हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम ले रहे हैं सबसे पहला पार्ट जो हमारा है वो है कविता। ठीक है, जितनी भी कविताएँ हैं हम पहले वो कवर करेंगे। तो साखी जो कबीरदास जी का हमारा पहला जो पार्ट है वही हम सबसे पहले ले रहे हैं। तो चलिए पहली साखी आती है कि ऐसी बाणी बोलिए मन का आपा कोई, अपना तन शीतल करे और उनको सुख होए। तो कबीरदास जी हमसे यहाँ क्या कहना चाहते हैं? कबीरदास जी कहते हैं ऐसी बाणी बोलिए। बाणी का मतलब होता है कि भाई ऐसी वाणी बोलिए, ऐसी बात बोलिए, इस तरह का बोलिए कि मन का आपा खोए, कि आपा यानी कि अहंकार, आपके मन का जो अहंकार है वो उसमें दिखाई ना दे, वो वहाँ से चला जाए, अपना तन शीतल करे। और हमारी वाणी कैसी होनी चाहिए? जो हमारे तन को शीतल करे, अर्थात हमें भी अच्छा लगे और औरन को सुख होए और हमारी बात सुनकर दूसरे लोगों को भी सुख की अनुभूति हो। तो चलिए समझिए इसको कि कबीरदास जी ने इस दोहे में क्या कहा है कि भाई मीठे वचन बोलने के लिए कहा है, अच्छी बातें बोलने के लिए कहा है। और उन्होंने कहा है कि अगर हम अच्छी बातें करते हैं, मीठी वाणी हमारी होती है, है ना, प्रेम की भाषा हमारी होती है, तो इससे जो सुनने वाला है और जो बोलने वाला है, यानी कि जो वक्ता है और जो श्रोता है, दोनों को ही आनंद प्राप्त होता है, यानी कि दोनों को अच्छा लगता है। और हमें अपने अंदर ना कभी भी अहंकार की भावना, यानी कि मैं, मैं बोलते ना, मैं, मैं हूँ, मैं ही सबसे बड़ा हूँ, मेरा ही सब कुछ है, इस तरह की भावना यानी कि अहंकार की भावना को क्या कर देना चाहिए भाई, समाप्त कर देना चाहिए। और ऐसी वाणी हमारी होनी चाहिए कि जिसे बोलने से अपना तन भी शीतल हो, यानी कि हमें भी अच्छा लगे, और जो हमारे सामने है जिससे भी हम बात करें और उनको सुख हो, यानी कि दूसरों को भी जो है वो सुख की प्राप्ति हो। चलिए नेक्स्ट करते हैं। कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे बनमाही, ऐसे घटी घटी राम हैं दुनिया देखे नाही। देखो कस्तूरी कुंडली बसे, ठीक है, कस्तूरी किसको कहा गया? देखो यहाँ पर ना हिरन के बारे में बताया गया। बेसिकली कस्तूरी क्या होता है, एक सुगंधित पदार्थ होता है जो कि हिरन की नाभि में पाया जाता है, मृग की नाभि। मृग का मतलब क्या होता है, हिरन होता है, ठीक है। तो कस्तूरी जो है एक ऐसा पदार्थ है जिसमें कि बहुत ज़्यादा खुशबू होती है, ठीक है। कस्तूरी एक ऐसा पदार्थ है जिसमें बहुत खुशबू होती है, और वो कस्तूरी कहाँ होती है, कुंडली में बसती है। कुंडली यानी कि नाभि में, है ना, जो आपकी चुंडी होती है जिसे हम बोलते हैं चुंडी या फिर नाभि बोलते हैं, वहाँ पर वो बसती है। किसके? मृग के, हिरन की जो नाभि है उसमें कस्तूरी बसती है। और मृग ढूंढे बनमाही, और ये क्या कर रहे हैं मृग जो है वो उसको जगह जगह ढूंढ रहा है, यानी कि उसको पता ही नहीं है कि वो कस्तूरी जिसे वो पूरे जंगल में इधर उधर भटक भटक के ढूंढ रहा है, और वो कहाँ पर है, उसी के अपनी नाभि में है। और ऐसे ही घटी घटी राम है, ऐसे ही घटी घटी यानी कि कण कण में हर जगह राम है।
है ना? भगवान तो हर कण कण में है, घटी घटी मतलब हर कण कण में भगवान है। और दुनिया देखे नहीं, और दुनिया को क्या हो रहा है? दुनिया जो है वो देख ही नहीं पा रही। दुनिया क्या कर रही है भाई? मंदिरों, मस्जिदों, गुरुद्वारों में भगवान को जाकर ढूंढ रही है, जबकि भगवान तो कहाँ पर विद्यमान है? भगवान तो हर जगह, हर कण में, इवन हमारे अंदर, हमारे दिलों में विद्यमान है, राइट? तो इस दोहे में कबीरदास जी ने मनुष्य की तुलना किससे करी है भाई? मृग से करी है, हिरन से करी है। और वो यही बता रहे हैं कि जिस तरह से हिरन यानी कि मृग जो है उसकी नाभि में ही कस्तूरी होती है, मगर वो इस बात से अनभिज्ञ है, उससे इस बात का ज्ञान ही नहीं है। और वो जो खुशबू है, जब वो उस खुशबू को महसूस करता है तो क्या करता है भाई? जंगल में जाता है, इधर उधर हर वक्त उसको ढूंढ रहा होता है, है ना? उसको पता ही नहीं है कि वो नाभि में ही है उसके, और वो इधर उधर उसको ढूंढता है। उसी तरीके से तो भगवान तो कहाँ पर है? भगवान तो हर कण कण में, घट घट में, है ना? घटी घटी मतलब हर कण में विद्यमान है, हर एक के हृदय में विद्यमान है। और इंसान क्या कर रहा है? उनको मंदिर, मस्जिद और गिरदारों में ढूंढने की कोशिश कर रहा है। चलिए नेक्स्ट वाले पे आ जाते हैं। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखिया माही। जब मैं था, यानी मैं यानी कि अहंकार, तो कबीरदास जी जब कहते हैं, कबीरदास जी कहते हैं कि जब मेरे मन में मैं था, यानी कि मेरे मन में अहंकार था, तब हरि नहीं, तब वहाँ पर हरि यानी कि ईश्वर का वास ही नहीं था। जब मेरे मन में अहंकार था तब वहाँ पर भगवान का वास नहीं था। अब हरि है मैं नहीं, मैं का मतलब यहाँ अहंकार से है और हरि का मतलब यहाँ ईश्वर से है। अब वो कहते हैं कि और अब जब मेरे मन में ईश्वर का वास हो गया, यानी कि मैं ईश्वर का भक्त हो गया, मेरे मन में ईश्वर का वास हो गया, तो क्या हुआ, मेरे मन में मैं ना ही, तो फिर मेरे अंदर से अहंकार जो है वो ऑटोमेटिकली समाप्त हो गया। मेरे मन में अहंकार अब नहीं है। सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखिया माई, और सारा अंधकार जो है अब वो मिट गया है जब मैंने क्या किया है, ज्ञान रूपी दीपक अपने मन में जला लिया है। यहाँ पर अंधियारे का अर्थ अज्ञान से है और दीपक जलाने का अर्थ जो है ज्ञान प्राप्ति से है, राइट। तो समझिए इस बात को कि भी कबीरदास जी कहते हैं कि जब तक हमारे अंदर जो है ना अहंकार की भावना रहती है, मैं वाली भावना रहती है, तब तक हम ईश्वर से बहुत दूर हो जाते हैं, है ना। तब हमारे मन में ईश्वर नहीं होता वहाँ पे, क्योंकि जब आदमी घमंडी होगा, अहंकारी होगा, ईश्वर उसके मन में कभी निवास ही नहीं करेंगे। और जब वो कह रहे हैं कि हरि है मैं नहीं, यानी कि जब मनुष्य के अंदर, हृदय के अंदर ज्ञान रूपी दीपक जल जाता है, यानी कि उसे भगवान जो है उसके मन में आकर बस जाते हैं, ज्ञान रूपी दीपक जल जाता है, तब क्या होता है, तब जितना भी अज्ञान होता है वो सारा का सारा मिट जाता है। यानी कि मनुष्य के हृदय में जब ज्ञान रूपी दीपक भगवान जला देते हैं, जब उसके हृदय में भगवान का निवास होने लगता है, तब सारा अंधियारा मिट जाता है, यानी कि सारा ज्ञान जो है वो समाप्त हो जाता है। ठीक है, दीपक का मतलब यहाँ पर किस चीज़ से है भाई, ज्ञान से है। यानी कि मनुष्य का क्या है, दीपक देखे माही, दीपक यानी कि दिया जो होता है, माही मतलब अंदर, ठीक है। तो क्या होता है, अंदर जब उसके हृदय में ज्ञान रूपी दीपक जल जाता है तब सारा सारा ज्ञान रूपी अंधेरा जो है वो समाप्त हो जाता है। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं। सुखिया सब संसार है, खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है, जागे और रोवे। इन्हीं में से सारे प्रश्न आ जाते हैं, तो बहुत बढ़िया एक revision है, जल्दी से कर लेते हैं। सुखिया सब संसार है, सुखिया यानी कि सुखी, ठीक है। तो कबीरदास जी क्या कहते हैं कि भाई सुखिया सब संसार है, सारा संसार जो है वो सुखी है, खाए और सोवे। तो सारा संसार क्या कर रहा है, खाए मतलब खाना खाना, राइट। अब खाते रहना, कुछ भी खाना पीना, अपना मतलब ऐश करना एक तरीके से दिखा रहे हैं। अरु मतलब और, खाए अरु खाता है और सो जाता है, सोवे मतलब सो जाता है। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि जो संसार के लोग हैं वो भोग विलास में इतने मस्त हैं, बस खा रहे हैं, पी रहे हैं और सो रहे हैं, और वो सारे लोग सुखी भी हो रहे हैं। लेकिन दुखिया दास कबीर है, वो कह रहे हैं, लेकिन कबीरदास जी कहते हैं मैं तो दुखी हूँ, है ना। कबीरदास जी अपने आप के लिए कह रहे हैं कि दुखिया दास कबीर है, और जो भगवान का दास मैं कबीर हूँ, ईश्वर का मैं भक्त हूँ, दास का मतलब ईश्वर का भक्त, जागे और रोवे, और मैं क्या कर रहा हूँ, मैं बस जाग रहा हूँ और प्रभु प्राप्ति के लिए क्या कर रहा हूँ, मैं रो रहा हूँ, राइट, मैं रो रहा हूँ क्योंकि मैं अभी उससे अलग हूँ, मुझे भगवान अभी प्राप्त नहीं हुए हैं, राइट। भगवान का से मेरा क्या है कहना चाहिए, अभी मिलन नहीं हुआ है, मिलना नहीं हुआ है। चलो अब आप इसको पूरा अच्छे से समझ लेते हैं भाई कि प्रस्तुत दोहे में कबीरदास जी ने कहा है कि जो संसार के लोग हैं ना, पूरे भोग विलास में मस्त हैं, है ना, खाना पीना सोना, खाना पीना सोना, तो पूरे भोग विलास में इंसान जो है वो बिल्कुल मस्त है, खाता पीता है और सोता है, और इसीलिए वो अभी अपने आप को सुखी महसूस कर रहा है। परंतु जो व्यक्ति भी ईश्वर प्राप्ति के लिए, है ना, विरह को सहता है, यानी कि भगवान को पाना चाहता है, उसकी तो नींद क्या है, वो गायब हो जाती है। और वो यहाँ किसका एग्जाम्पल दे रहे हैं, दुखिया दास कबीर है, अपना ही वो एग्जाम्पल दे रहे हैं कि मैं तो बहुत दुखी हूँ, भगवान का मैं दास हूँ, मेरी आंखों में नींद नहीं है और मैं क्या कर रहा हूँ। कबीरदास जी कहते हैं वह जागता है और रोता है। कौन? कबीरदास जी अपने लिए ही कह रहे हैं, या फिर ऐसे मनुष्य जो ईश्वर की प्राप्ति चाहते हैं, ठीक है, वो क्या है, जागते हैं और दुखी होते हैं, वे ईश्वर से लगन लगाकर उसे पाना चाहते हैं और सांसारिक वस्तुओं से उनका कोई लेन देन नहीं है, मतलब उन्हें खाने और पीने और सोने में इतना कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो क्या चाहते हैं भाई, ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट आओ। बिरहा भुवंगम तन बसे मंत्र न लागे कोई, राम वियोगी ना जीवे ना जीवे तो बावरा होई। तो चलो विरह मतलब क्या होता है भाई, देखो विरह का मतलब होता है वियोग होना, दूर होना। विरह का मतलब क्या होता है, वियोग होना, यानी कि दूर होना, इतनी दूरी दूरी में जिसमें मिलना ही ना हो। और भुवंगम मतलब होता है भुजंग, यानी कि सांप। भुवंगम किसे कहते हैं, सांप को। तन किसे कहते हैं भाई, शरीर को। और बसे मतलब रहता है, ठीक है। मंत्र न लागे कोई, मंत्र का मतलब उपाय, कोई उपाय उसे सूझता ही नहीं है, ठीक है। और वियोगी किसे कहते हैं भाई, राम वियोगी, यानी कि जो राम के वियोग में, राम के प्रेम में तड़पने वाला व्यक्ति है। ना जीवे, जीवे मतलब जीता है, जीता ही नहीं है।
और जीवे तो बौरा हो बौरा मतलब पागल हो जाएगा। अगर जी भी रहा है, अगर भगवान के बिना उसे पाए बिना, तो ऐसा व्यक्ति पागल हो जाएगा। तो चलो अच्छे से समझ लेते हैं अब इसे भी कि बिरहा भुवंगम तन बसे, मंत्र न लागे कोई, राम वियोगी ना जीवे जीवे तो बौरा कोई। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जिस व्यक्ति के शरीर में विरह रूपी सर्प का विष चला जाता है, यानी कि भगवान से अलग होने का दुख जिसके मन में आ जाता है और इतना ज़्यादा आ जाता है है ना, कि क्या होता है उस आदमी को मंत्र न लागे कोई, उसको तो कोई भी झाड़ फूंक उपाय कोई उस कुछ भी उस पर काम ही नहीं करते। ऐसा लगता है जैसे सांप ने उसे काट लिया हो, राइट। विरह रूपी यहाँ सांप बताया गया। विरह भुवंगा मतलब अलग होने का दुख, ऐसा दुख जैसे कोई सांप काट लेता है और व्यक्ति तड़पता है, ऐसे ही वो इसकी तुलना यही कर रहे हैं कि भगवान से अलग रह के वो भी इतने ही तड़प रहे हैं, राइट। और अगर कोई व्यक्ति भगवान से मिलना चाहे, भगवान से विरह जो है वो महसूस कर रहा हो, तो उसको कोई मंत्र नहीं लगता, ठीक है, कोई झाड़ फूक कोई मंत्र उस पर काम नहीं करता। राम वियोगी ना जीवे, वो कहते हैं राम के जो वियोग में दुखी है ना व्यक्ति, है ना, जो परेशान है, वह जी नहीं सकता। और जीवे तो बौरा हो, बौरा मतलब पागल, तो अगर वो जी भी ले अगर व्यक्ति ऐसे में, तो वो पागल और की तरह हो जाता है। समझ में आया? राम वियोगी, वियोगी मतलब वियोग में रहने वाला, विरह मतलब क्या होता है भाई? विरह मतलब वियोग में दूर रहने वाला, है ना, जो दो दूरी होती है उसके लिए आ रहा है दूरी और ना मिलना होना। भुवंगम मतलब सांप, ये बात याद रखने की है, भुवंगम मतलब सांप। चलो नेक्स्ट पे आओ। निंदक नीड़ा राखिए आंगनी कुटी बधाई, बिन साबण पानी बिना निर्मल करे सुभाई। ठीक है, फिर से पढ़ो। निंदक नीड़ा राखिए आंगनी कुटी बहा बधाई और बिन साबण पानी के नहीं, बिन साबण पानी बिना निर्मल करे सुभाई। चलो वापस आओ, ठीक है। निंदक, निंदा करने वाला, आपकी बुराइयाँ बताने वाला, आलोचक जिसे हम कह सकते हैं, आपकी आलोचना करने वाला, आपको ये बताने वाला कि आप में क्या क्या कमियाँ हैं, उसको नेड़ा रखिए। नेड़ा मतलब क्या होता है बच्चे? नेड़ा मतलब होता है पास में। तो निंदक को कहाँ रखना चाहिए? अपने पास में रखना चाहिए, कबीरदास जी कहते हैं। आंगड़ी कुटी बधाई, और क्या करना चाहिए? आंगड़ी मतलब आँगन में ही, और कुटी मतलब उसकी कुटिया। तो निंदक को तो हमें इतने पास रखना चाहिए कि उसकी तो कुटिया ही अपने ही आँगन में बना देनी चाहिए। और बिन साबुन पानी बिना, और अगर हम ऐसा करते हैं तो बिना साबुन और पानी मतलब पानी, बिना साबुन और पानी के ही क्या होगा? निर्मल करे सुभाई। तो ऐसा व्यक्ति क्या कर देगा? सफाई कर देगा हमारे चरित्र की, मन की, तो हमें सकारात्मक परिवर्तन ला देगा। भाई जो भी कोई व्यक्ति हमें हमारी कमियाँ बताएगा तो हम पर है कि अगर कमी बताने वाले व्यक्ति को अगर हम अपनी कमियों को स्वीकार कर लें उस समय, तो फिर हम अपने अवगुणों को दूर कर सकते हैं। तो कबीरदास जी कहते हैं कि जो हमारी बुराई करता है ना, जो हमारे अंदर से हमारी बुराइयाँ हमें बताता है, हमें उनसे अवगत कराता है, उन्हें सदा हमें अपने पास रखना चाहिए, क्योंकि बुराई पता चलने पर ही हम अपने अवगुणों को दूर कर पाएंगे। अगर हमें हमारी कोई बुराइयाँ पता ही नहीं होंगी तो हम अपने अंदर सुधार कैसे लाएंगे, ठीक है। और इसका अर्थ यही है कि निंदक को हमेशा इतना, मतलब निंदक हमारे क्या होता है, हितैषी होता है। निंदक कभी बुरे नहीं होते, निंदक हमारे लिए अच्छे ही होते हैं, क्योंकि अगर कोई झूठी तारीफ़ आपके मुँह पे आपकी करता रहे करता रहे, आपके अंदर कोई बुराई ना बताए तो आपको तो लगने लगेगा कि आप बहुत अच्छे हो, फिर आप अपने अंदर कोई सुधार करोगे ही नहीं। लेकिन निंदक जो है उसे तो नीड़ा यानी कि अपने पास ही रखना चाहिए और इतने पास रखना चाहिए कि उसकी आँगन में ही अपने आँगन में ही उसकी कुटिया बनवा लेनी चाहिए। और ऐसा करने पर बिना साबुन और पानी के हमारा जो चरित्र है वो बिल्कुल निर्मल यानी कि बिल्कुल साफ हो जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं पोथी पोथी जगमुआ पंडित भया न कोई और एक ही आशिर पीव का पढ़े सो पंडित कोई। पोते पोथी, यहाँ पे पोथी पोथी का अर्थ बेसिकली यहाँ पर आ रहा है पोथी पढ़ी पढ़ी। पोथी मतलब होता है धार्मिक किताबें, है ना। कोई रामायण पढ़ रहा है, कोई महाभारत पढ़ रहा है, कोई कुरान पढ़ रहा है, कोई बाइबल पढ़ रहा है, कोई और गीता पढ़ रहा है, मतलब बहुत सारी किताबें पढ़े जा रहे हैं लोग, खूब धार्मिक पुस्तकें पढ़े जा रहे हैं। पोथी पोथी जग मुआ, और हम स्कूल की कितनी किताबें पढ़े जा रहे हैं। और पंडित भैया ना कोई, ये धार्मिक किताबें पढ़ने से क्या कोई जो है वो पंडित बन पाया? क्या उसे सच्चा ज्ञान प्राप्त हो गया? या आप सिर्फ किताब पढ़ रहे हैं लेकिन उसके अर्थ को अच्छे से नहीं समझ पा रहे हैं, अपने जीवन में नहीं उतार रहे हैं, है ना। और एक ही आशिर पीव का पढ़े सो पंडित होई। और वो कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति जिसने एक अक्षर भगवान का पढ़ लिया हो, अपने ईश्वर का पढ़ लिया हो, पीव यानी अपने प्रियतम जो उनके ईश्वर हैं, अगर इंसान वो पढ़ लेता है तो क्या होता है, तो वो पंडित बन जाता है, यानी सच्चा ज्ञानी बन जाता है। तो प्रस्तुत साखी में क्या समझाना चाह रहे हैं कबीरदास जी? कबीरदास जी देखो हम यही समझाना चाह रहे हैं कि भाई मूल भाव यही है कि चाहे आप कितनी पुस्तकें पढ़ लो, चाहे आप कितनी धार्मिक पुस्तकें पढ़ लो, आपको कितना ही सांसारिक ज्ञान प्राप्त हो जाए, है ना, पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ, आप चाहे पूरे जग में, जग मतलब संसार, ठीक है, तो कितना भी आप इस तरह का ज्ञान इकट्ठा कर लो, लेकिन क्या होता है इस तरह मुआ मतलब मर गया। तो पोथी पोथी पढ़ पढ़ के, बड़ी बड़ी किताबें पढ़ पढ़ के लोग जो हैं वो धरती पर आए और मर गए, लेकिन पंडित भयाना कोई, कोई भी व्यक्ति पंडित नहीं बन पाया। और एक ही आश्रय पीव का पढ़े सो पंडित कोई। और पंडित कौन बन पाता है? जो कि प्रेम का, है ना, जो प्रेम की भाषा बोले, प्यार की भाषा बोले, भगवान को समझ पाए, ठीक है, तो ऐसा व्यक्ति जो है वो ज्ञानी बन पाता है। पर कभी भी गुणी, महान पंडित या ज्ञानी कौन लोग नहीं बन पाते, जो केवल ऐसे ही सांसारिक किताबें पढ़ते रहते हैं, सांसारिक ज्ञान प्राप्त करते रहते हैं, धार्मिक किताबें पढ़ते हैं पर जीवन में नहीं उतारते। लेकिन जो सच्चा, जो सच्चा व्यक्ति है कहना चाहिए, जो भगवान को, प्रेम को समझ पाया है, है ना, प्रेम प्यार की भाषा बोलता है, लोगों से अच्छी भाषा बोलता है, पढ़ाने का क्या आपका हुआ है औचित्य तो यही है ना कि आप लोगों से अच्छे से बात करना सीखें, मीठी वाणी बोले, प्यार के शब्द बोलें, तो ऐसा व्यक्ति ज्ञानी और पंडित कहलाता है। चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं। हम घर जलाया आपना, लिया मुराड़ा हाथी, अब घर जालो तास का, जे चले हमारे साथी। ठीक है, फिर से पढ़ो। हम घर जलाया आपना, लिया मुराड़ा हाथी, अब घर जालियो तास का जे चले हमारे साथी। देखो, हम मतलब मैंने जलाया मतलब जलाया है ना, ये वाले जलाया का मतलब जलाने से, या आपना मतलब अपना, लिया मुराड़ा हाथी, मुराड़ा का मतलब होता है जलती हुई लकड़ी, हाथी मतलब हाथ में, ठीक है, वो हाथी मतलब हाथ में। अब घर जालियो तास का, तास का मतलब उसका जो चले हमारे साथी, जो हमारे साथ चलेंगे। बेसिकली वहाँ पर ये कह रहे हैं किसको जलाने की बात चल रही है, अपने मन अंदर जो हमारे अहंकार होता है ना, मोह माया होता है ना, उसको जलाने की बात हो रही है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि उन्होंने सांसारिक मोह मोह माया को त्याग दिया है। हम गल घर जलाया अपना, यहाँ घर से मतलब है संसारिक मोह माया से। तो वो कह रहे हैं कि मैंने जो संसारिक मोह माया है वो बिल्कुल त्याग दी है, उसे पूरी तरह से अपने हाथों से जला दिया। लिया मुराड़ा खाती, मुराड़ा मतलब मैंने लकड़ी जो है वो हाथ में मशाल ली हुई है और जिससे मैं सब कुछ जला दिया हूँ। अपनी इच्छाएं जो हैं मैंने इस तरह वाली जो मोह माया वाली थी वो समाप्त कर दी हैं, त्याग दिया उन्हें। ठीक है, कबीरदास जी क्या कहते हैं कि उन्होंने सांसारिक मोह माया को क्या किया भाई, त्याग दिया है। और ईश्वर से लगन लगाने के लिए मनुष्य को अपनी इच्छाओं को समाप्त तो करना ही पड़ता है। और वो कह रहे हैं कि भक्ति के मार्ग पर काम करने के लिए क्रोध, मोह, माया रूपी घर को मशाल लेकर जलाना ही पड़ेगा। मतलब हमें हमारे मन से क्रोध को ख़त्म करना पड़ेगा, मोह माया को ख़त्म करना पड़ेगा। और उन्होंने ऐसा ही किया। और वो कहते हैं कि जो भी मनुष्य मेरे साथ चलेगा भगवान के मार्ग पर, मैं उसका यही साथ दूंगा। ठीक है, अब घर उनका जलाना है जो हमारे साथ अच्छे मार्गों पर चलेंगे। अब हम नेक्स्ट करेंगे मीरा के पद। तो मीराबाई के पद, ठीक है, ये हमारा दूसरा पाठ है। आइए शुरू करते हैं। हरि आप हरो जन की भीर, द्रौपदी दी राज लाखी, आप बढ़ायो चीर, भगत कारण रूप नरियरी धरियो आप शरीर, और बूढ़ तो गजराज राखियो काटी कुंजर पीर, दासी मीरा लाल गिरधर हरो हमारी भीर। हरि यानी कि किसको कहा जा रहा है यहाँ पर, श्री कृष्ण के लिए, वो उन्हीं की भक्त थी। हरि आप हरो जन की भीड़, जन माने किसको कहता है, जन मतलब होता है लोग, आपके जो भी सेवक हैं, ठीक है, और हरो मतलब दूर करो। हरि आपने क्या किया है, श्री कृष्ण भगवान आपने तो क्या किया है, आपने तो हर ली है किसकी, जनरी भीड़, जन की मतलब अपने जो भी आपके लोग हैं, सेवक हैं, जो भी आपको मानते हैं, आपने उन सब की क्या किया है भाई, पीर हरि है। और द्रौपदी दी लाज राखी, आपने क्या किया था भाई, द्रौपदी की लाज रखी थी, इज्जत रखी थी उन्होंने भरी सभा में। जब दुशासन द्रौपदी का चीरहरण कर रहे थे तब उस समय उन्होंने द्रौपदी की लाज रखी थी। और आप बढ़ाए हो चीर, चीर यानी कि कपड़ा, साड़ी का कपड़ा आप क्या करते गए थे, आप बढ़ाते गए थे। भगत कारण रूप नरहरि धरियो आप शरीर, और आपने भगत, अपने जो आपका जो भगत थे उनके कारण आपने, कौन था इनका भगत, किसकी बात चल रही है यहाँ पे, प्रहलाद की बात चल रही है, ठीक है। भगत कारण रूप नरहरि, और आपने नरहरि के रूप में जो है क्या किया था, हिरण्यकश्यप का संहार किया था इन्होंने। प्रहलाद हिरण्यकश्यप का बेटा था।
तो भगवान ने क्या किया था, जो हिरण्यकश्यप थे उनके बेटे थे प्रहलाद, वो श्री कृष्ण भगवान को मानते पूजा करते होंगे। तो जो उनके पिता थे उन्हें पसंद नहीं था, तो उन्होंने क्या किया था, अपने ही बेटे को मरवाने की बहुत कोशिश की थी। तो तब जो है श्री कृष्ण भगवान ने नरहरि का रूप लेकर उनका जान बचाया था, ठीक है। तो भगत के कारण आपने क्या किया था, नरहरि का रूप धारण किया था, ठीक है। और बूढ़ तो गजराज राखियो काटी कुंजर पीर। अब यहाँ पर क्या है, बूढ़ तो मतलब क्या होता है, डूबता हुआ, ठीक है, और गजराज का मतलब होता है हाथी। तो डूबते हुए हाथी को राखियो मतलब उसकी रक्षा करने के लिए। काटी कुंजर पीर, और काटी आपने कुंजर पीर मतलब हाथी की जो पीड़ा है ना, आपने उसको क्या किया, उसको मुक्त कर दिया। वो डूब रहा था एक्चुअली, उसको मगरमच्छ शायद खींच रहा होगा, ठीक है, तो वो उससे इन्होंने उसको बचाया था। और दासी मीरा लाल गिरधर हरो हमारी पीर, तो जिस तरह से आपने इन सब की जो पीड़ा है वो हरी है, ऐसे ही आप मेरी भी जो पीड़ा है उसे हर लें। तो वापस चलो पूरी व्याख्या पढ़ लेते हैं कि भाई इसकी क्या है कि इस पद में कावित्री जो मीरा है ना, भगवान श्री कृष्ण से बहुत प्यार करती है, उनकी बहुत बड़ी भक्त हैं। तो अपने प्रेम का वर्णन करते हुए क्या करती हैं, प्रभु को ना याद दिलाती हैं कि आपके अंदर इतनी शक्तियाँ हैं, आप अपने सारे भक्तों के दुख हर लेते हो, तो मेरे भी दुख का नाश करो प्रभु। और मीरा उदाहरण देते हुए बताती हैं उन्हें कि जिस तरीके से आपने भाई द्रौपदी की इज्जत बचाई थी, उसकी जो साड़ी है वो आप कपड़ा बढ़ाते चले गए थे, जिस तरह से अपने भक्त प्रहलाद को बचाने के लिए नरहरि का रूप धारण कर लिया था, जिस तरह आपने हाथियों के राजा इंद्र है ना, हाथियों के राजा भगवान इंद्र का वाहन जो था ऐरावत हाथी, हाथियों के राजा भगवान इंद्र का जो वाहन था ऐरावत हाथी, उसको मगरमच्छ के चुंगल से आपने बचा लिया था। इसी प्रकार से वो कहती हैं कि हे श्री कृष्ण, उसी तरीके से आप अपनी इस दासी दासी को अर्थात अपने इस भक्त के भी सारे दुख हर लीजिए। चलो नेक्स्ट आ जाते हैं। श्याम महाने चाकर राखियो जी। श्याम महाने मतलब महाने किसको कह रहे हैं यहाँ पर? श्याम तो आप समझ गए होंगे, श्याम किसको कहा जा रहा है भाई? श्री कृष्ण भगवान को। महाने मतलब हमें, मुझे, राइट। चाकर यानी कि नौकर। तो हे श्याम, आप मुझे अपना क्या रख लीजिए भाई, मुझे अपना नौकर रख लीजिए। गिरधारी लाला, गिरधारी लाला श्री कृष्ण भगवान का ही नाम है। महाने माने मुझे, चाकर यानी कि नौकर, राखो जी। तो <clears throat> गिरधारी जी, हे श्री कृष्ण भगवान, आप मुझे क्या कर लीजिए, मुझे अपना नौकर ही रख लीजिए। चाकर रहस्यूं बाग लगाए भाई चाकर रहस्यूं, रहस्यूं मतलब रहूंगी, चाकर बनकर यानी चाकर रहकर मैं क्या करूँगी, बाग लगाई माने बाग लगाऊंगी, नौकर बनकर आपके चाकर बनकर मैं आपका बाग लगाऊंगी। नित उड़ उठ दर्शन पाइसू, और रोज, नित मतलब रोज एक तरीके से उठकर मैं आपके दर्शन पाइसू, पाइसू मतलब पा सकूंगी, ठीक है। तो मैं जब आपके नौकर बनूंगी और आपके घर वहाँ पे बाग लगाऊंगी तो मैं उठ के, के आपका क्या कर पाऊंगी भाई, दर्शन कर पाऊंगी। वृंदावन री कुंज गली में गोविंद लीला गायसु। और जो वृंदावन है ना, वहाँ की जो कुंज, कुंज मतलब होता है छोटी छोटी पतली पतली संकरी जो गलियाँ होती हैं उसको कुंज कहा गया है। गोविंद लीला गायसु, और मैं वृंदावन की जो पतली पतली संकरी गलियाँ हैं वहाँ पर मैं क्या करूँगी, वहाँ पर मैं आपकी लीला गाऊँगी, ठीक है। चाकरी में दर्शन पाईसूँ, और चाकरी करके भाई मैं आपकी जब नौकर बन जाऊँगी तो मैं क्या करूँगी भाई, मैं उसमें आपका क्या कर पाऊँगी भाई, जब मैं आपकी नौकर होंगी तो मैं आपका दर्शन पा सकूँगी। और सुमरण पाईसू खर्ची, ठीक है, और मैं क्या कर, खर्च में लिए क्या होगा कि मैं आपको याद करती रहूँ, मेरा जेब खर्च यही होगा कि मैं आपको देख सकूँ। और आप भाई देखो कोई नौकर होता है आप उसको जेब खर्च देते हो तो आप मुझे क्या दे रहे हो, अपने दर्शन दे रहे हो, ठीक है, तो मैं यही जेब खर्च जो है खर्च कर पाऊँगी। और क्या कहते हैं, भाव भक्ति जागीरी पाइसु, मेरी भाव भक्ति या ना मेरी पूरी जो भावनापूर्ण भक्ति है ये संपत्ति मुझे मिल जाएगी। और तीनों बातें सरसी। मोर मुकुट पीताम्बर सोहे, अभी इनके रूप का वर्णन करती हैं कि मोर मुकुट पीताम्बर सोहे गल वैजंती माला, और वृंदावन में धेनु चरावे मोहन मुरली वाला। वो कहती हैं कि आपका जो मुकुट है, है ना, उस पर कौन सा मोर पंख लगा हुआ है, तो मोर मुकुट होता है। पीताम्बर सोहे, इन्होंने पीले कपड़े पहने हुए हैं, उसके बाद बोला जा रहा है कि पीताम्बर सोहे, आप पे पीले कपड़े जो हैं बिल्कुल भारे हैं, आपके ऊपर अच्छे लग रहे हैं। पीताम्बर पीले वस्त्र को कहते हैं और सोहे मतलब सुशोभित हो रहे हैं, सुंदर लग रहे हैं। गल वैजंती माला, और गले में आपके क्या है भाई, वैजंती फूलों से बनी हुई माला है। वृंदावन में धेनु चरावे, और वो कहते हैं धेनु मतलब गाय, तो आप वृंदावन में जो हैं गाय चराते हैं। मोहन मुरली वाला, क्या कहा जा रहा है कि मोहन मुरली वाला किसे, श्री कृष्ण जो हैं उन्हीं के लिए आया है। ऊंचा ऊंचा महल बनावण बिच बिच राखूं बारी, सावणियारा दर्शन पायसू पहन कुसुम्बी साड़ी। अब ये कहती है मैं ऊंचे ऊंचे महल बनाऊंगी, है ना, ऊंचा ऊंचा महल बनावन, बनावन मतलब क्या होता है, बनाऊंगी। तो मैं ऊंचे ऊंचे महल बनाऊंगी और बीच बीच में क्या करूंगी, बारी यानी कि फुलवारी लगाऊंगी, बगीचा लगाऊंगी बेसिकली, ठीक है। और सावरिया यानी सांवले कृष्ण के मैं क्या करूंगी, कुसुम्बी साड़ी पहनकर, ठीक है, कुसुम्बी होता है लाल रंग की साड़ी, उसको पहनकर मैं क्या करूंगी, उनके दर्शन कर पाऊंगी। और आधी रात प्रभु दर्शन दीजियो, है ना, इतनी परेशान है मीरा, वो कहती है मुझे आधी रात में ही दर्शन दे दो, मैं आपके बिना नहीं रह सकती। और दीजिए जमुना जी रे तीरा, और वो कहती है कि कहाँ आप मुझे दर्शन दीजिए भाई, जमुना जी के तीरा, तीरा मतलब होता है किनारे, तो जमुना जी के किनारे जो है आप मुझे आकर दर्शन दे दीजिए। मीरा रा प्रभु गिरधर नागर, मीरा के तो प्रभु गिरधर नागर ही हैं। हिवड़ों घणो अधीरा, मतलब मेरा दिल जो है घणो बहुत ज़्यादा जो है, हिवड़ो क्या होता है हृदय, दिल, और घणो मतलब बहुत ज़्यादा, तो मेरे दिल में जो है बहुत ज़्यादा अधीर हो रहा है, वो बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहा है बहुत, है ना ये। तो फिर चलो अब इसको व्याख्या करते हैं इसकी अच्छे से कि भाई मीरा जो है अपने आराध्य जो श्री कृष्ण है उनसे कहती हैं कि हे श्याम, मुझे ना आप अपनी दासी ही बना लो, मैं तो मतलब आपकी नौकर भी बनने के लिए तैयार हूँ, हे गिरधर लाल, हे श्री कृष्ण भगवान, और तुम मुझे अपनी नौकरानी के रूप में अगर अपने पास रख लोगे तो मैं तुम्हारी सेविका के रूप में तुम्हारा सारा काम करूँगी। तुम्हारे लिए मैं क्या क्या करूँगी, मैं तुम्हारे लिए बाग बगीचे लगाऊंगी, है ना, और क्या करूँगी इसमें बाग बगीचे जब तुम लगाओगे और जब तुम उसमें घूम रहे होगे, विहार कर रहे होगे, तो इसी बहाने रोज़ सुबह मैं तुम्हारे दर्शन कर पाया करूँगी। मैं वृंदावन की जो कुंज गलियाँ हैं, वृंदावन की कुंज गली ये वाली लाइन है, ठीक है, तो वृंदावन की जो कुंज गलियाँ हैं, पतली पतली गलियाँ हैं, वहाँ मैं तुम्हारी जो लीला है उसे गाऊंगी, और इस सेवा के बदले में तुम मुझे सिर्फ प्रभु दर्शन का अवसर मिल जाएगा, है ना। तो मुझे खर्च करने के लिए क्या मिलेगा, खर्च मतलब एक तक जब आप काम, नौकर के इतना काम करोगे तो आपको कुछ मिलेगा, लेकिन मुझे क्या मिलेगा ऐसे, मुझे जेब खर्च के रूप में आपका जो है नाम जो है मिलेगा, स्मरण करना मिलेगा, आपके दर्शन प्राप्त होंगे और मुझे भाव भक्ति की जागीरी भी प्राप्त हो जाएगी, भाव भक्ति की जागीरी भी प्राप्त हो जाएगी, पाइसु मतलब प्राप्त हो जाएगी और तीनों बातें सरसी। ठीक है, और क्या होगा इस प्रकार से दर्शन, स्मरण और भाव भक्ति। दर्शन में कर पाऊँगी, आपको स्मरण भी मैं कर पाऊँगी। बार बार भाई जब मैं आपकी कुंज गली में आपका नाम गाऊँगी तो मैं आपका स्मरण कर पाऊँगी, आपको याद कर पाऊँगी, तो मैं आपके दर्शन कर पा रही हूँ बगीचा लगा के, नाम आपका कुंज गली में ले लेके आपका स्मरण कर पा रही हूँ। और मेरी भाव भक्ति तो डेफिनेटली जब आपके पास रहूँगी तो वो बढ़ ही जाएगी। तो तीनों जो बातें हैं मेरे जीवन में बिल्कुल रच बस जाएँगी। अब आगे की लाइनों में मीरा कहती हैं कि अब इनके रूप का बखान करती हैं वो, ठीक है, इनके सौंदर्य, रूप सौंदर्य का पूरा वर्णन करती हैं। और वो कहती हैं, मीराबाई कहती हैं कि श्री कृष्ण का जो रूप सौंदर्य है वो बहुत ही सुंदर है, बहुत अच्छा है। और मेरे जो प्रभु श्री कृष्ण हैं वो बताती हैं कि उनके जो मोर पंख लगे हुए हैं उनके माथे पर, उनके मुकुट में बहुत सुशोभित हो रहे हैं, बहुत सुंदर लग रहे हैं। और उनका जो तन है उस पर पीले वस्त्र जो हैं वो बहुत सुंदर लग रहे हैं, बहुत सुशोभित हो रहे हैं। उन्होंने गले में फूलों की वैजंती माला पहन रखी है, वैजंती फूलों की माला पहन रखी है बेसिकली। और मेरा वह मोहन वृंदावन में गाय चराता है, मधुर मधुर मुरलियाँ बजाता है। वो पूरा इनके बारे में पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर रही हैं। वृंदावन में मेरे प्रभु का बहुत ऊंचा महल है, ठीक है, ऊंचा ऊंचा महल बनावन। और वो क्या कहती हैं, ऊंचे ऊंचे महल में क्या है, जब वो ऊंचे ऊंचे महल बनाएंगी मीरा उनके लिए, तो मैं उस महल में आंगन में बीच बीच में सुंदर फूलों से सजी हुई फुलवारी बनाऊंगी। अच्छा, वो कहती हैं श्री कृष्ण भगवान ने जो ऊंचे ऊंचे महल बना रखे हैं उसके बीच बीच में मैं बारी यानी कि बगीचे लगाऊंगी, फुलवारी लगाऊंगी, ठीक है। और फिर सांवरिया के इस तरह से क्या कर पाऊंगी भाई, जब मैं बगीचा लगाऊंगी उसकी देख रेख करूंगी तो मैं उनके दर्शन पा सकूंगी, ठीक है। वृंदावन में जो मेरे प्रभु के ऊंचे ऊंचे महल है ना, तो उस महल के आंगन में बीच बीच में मैं सुंदर फूलों से सजी हुई फुलवारी बनाऊंगी। और फिर मैं स्वयं कुसुम्बी रंग की साड़ी यानी कि लाल रंग की साड़ी पहनकर अपने सांवले प्रभु के दर्शन कर पाऊंगी। मीरा प्रभु से निवेदन करते हैं कि हे प्रभु, आप ना, मैं आपके बिना बहुत बेचैन हूँ, मेरा मन जो है हिवड़ो घणो अधीरा, मतलब हिवड़ो मतलब मेरे हृदय में घणो मतलब बहुत ज़्यादा अधीरा मतलब बेचैनी है, तो आप क्या कीजिए, मेरे हृदय में तो बहुत बेचैनी है, तो आप मुझे जमुना जी के तीरा जो है वो दर्शन दे दीजिए, ठीक है। और मीरा के तो कौन है भाई, गिरधर नागर ही हैं। अब हम अगला पार्ट क्या करेंगे भाई, अगला हम करने वाले हैं नेक्स्ट वाले में, देखते हैं भाई नेक्स्ट हमारा कौन सा पार्ट है, मनुष्यता पोयम, ठीक है। तो अब हम करेंगे मनुष्यता। ये किसने लिखा है, मैथिली शरण गुप्त जी द्वारा रचित ये कविता है, ठीक है। चलो, विचार लो कि मृत्यु हो न मृत्यु से डरो कभी, मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करें सभी। हुई न सो मृत्यु तो वृथा मरे वृथा जिए, मरा नहीं वही कि जो जिया न आपके लिए। वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बहुत ही बढ़िया लाइनें कही गई हैं। विचार लो, विचार लो का मतलब क्या होता है भाई, आप ये बात जो है मान लो, जान लो कि मृत्यु तो होनी ही है, तो मृत्यु से डरना कैसा कि भाई विचार लो कि मृत्यु हो, भाई मृत्यु तो होनी है, न मृत्यु से डरो कभी, और जो चीज़ होनी ही है उससे डरने का क्या फ़ायदा। मरो परंतु यूं मरो कि याद जो करे सभी।
कभी यहाँ कहते हैं कि जब मृत्यु निश्चित है तो फिर इसे डरना कैसा? अगर मृत्यु निश्चित है तो कम से कम जीवन तो आप ऐसा जी जी, जिए कि भाई अपने जीवन को सार्थक बनाइए, अच्छे कामों में लगाइए कि मरने के बाद भी लोग आपको याद कर सकें। हुई नहीं हूँ सुमृत्यु सुमृत्यु मतलब होता है अच्छी मृत्यु। तो वृथा मरे वृथा जी, वृथा का अर्थ क्या होता है बेकार? तो अगर आपकी मृत्यु अच्छी नहीं हुई, लोगों ने मरने के बाद आपको याद ही नहीं किया अच्छे व्यक्ति के रूप में तो आप तो बेकार ही धरती पर आए और बेकार ही इस धरती से चले गए। ठीक है, वृथा मतलब बेकार में मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए, वह व्यक्ति का जीना तो एक तरीके से वो कह रहे हैं बिल्कुल बेकार है है ना, जो दूसरों के लिए नहीं जीता, यहाँ आपके लिए का मतलब है दूसरों के लिए, तो मरा नहीं वही कि जो जिया ना आपके लिए, वह व्यक्ति कभी नहीं मरता जो कि दूसरों के लिए जीता है, जो अच्छे काम करता है, क्योंकि मरने के बाद भी तो आप फिर उसे याद रखते हो, अपने स्मरण में उसे जिंदा रखते हो। मरने के बाद भी तो दुनिया तुम्हें अगर अच्छे हो गए तो तुम्हें याद करेगी, तुम्हारी ऐसी मृत्यु जो होनी चाहिए सुमृत्यु होनी चाहिए, ठीक है। और क्या होता है, वही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, ये तो जानवरों की प्रवृत्ति है कि वो अपने आप ही चरता है, अपने ही जीवन के बारे में सोचता है, बाकी किसी के बारे में नहीं सोचता, उसका एकमात्र लक्ष्य होता है अपना पेट भरना जीवन में, ठीक है। तो ये तो पशु की प्रवृत्ति है, तो मनुष्य को ऐसा नहीं होना चाहिए। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे, मनुष्य तो वही है जो मनुष्य के लिए मरे, अर्थात दूसरों के लिए जिए। मरने का अर्थ यहाँ पर जीने से है, ये याद रखिएगा। चलिए भाई अब आप आते हैं नेक्स्ट वाले पे। उसी उदार की कथा सरस्वती बखानती, उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूजती, और उसी उदार को समस्त सृष्टि पूजती। अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। उदार यानी कि महान व्यक्ति, उसी महान व्यक्ति की, उदार व्यक्ति की, महान व्यक्ति की कथा सरस्वती बखानती, अर्थात किताबों में कैसे लोगों का जिक्र होता है भाई, हमेशा अच्छे और महान लोगों का जिक्र तो होता है, है ना। तो वो कहते हैं कि उसी उदार व्यक्ति की, उसी महान व्यक्ति की, उसी श्रेष्ठ व्यक्ति की जो बातें हैं वो किताबों में होती हैं, वो किताबें उसी को बखान करती हैं। उसी उदार से धरा कृतार्थ भाव मानती, उसी उदार व्यक्ति से, उसी श्रेष्ठ मानव से, अच्छे व्यक्ति से जो दूसरों का भला करता है, कल्याण करता है, सबके लिए जीता है बाकी, ठीक है। धरा अर्थात धरती, कृतार्थ भाव मानती, कृतार्थ मतलब उसकी ऋणी है। वो कहती है बताइए देखो धरती तो हमारी माता ही है ना, और धरती पर रहने वाले माता के बच्चे हैं, तो जो भी माता के बच्चों का ध्यान रखेगा धरती उसकी क्या हो जाएगी भाई, ऋणी हो जाएगी, आभारी हो जाएगी। तो धरती भी उसका ऋण मानती है, धरती भी उसकी इज्जत करती है, है ना, कृतार्थ भाव मानती है, उसकी आभारी होती है। उसी उदार की सदा सजीव कीर्ति कूंजती, और ऐसे ही व्यक्ति की, ऐसे ही व्यक्ति जो होते हैं, अच्छे जो व्यक्ति होते हैं, कूजती मतलब कहना, बताना, लोगों के, लोगों में होना, उनके बारे में अच्छी अच्छी बातें करना, लोगों का, ठीक है। तो उसी ऐसे लोगों की बात करते हैं लोग। चलो यहाँ तक देखते हैं पहले। अखंड भाव अखंड आत्मभाव जो असीम विश्व में भरे, जो पूरे विश्व में ना कैसी भावनाएँ भर दे कि हम सब एक हैं, हम सब एक दूसरे से प्यार करते हैं, भाई बंधु हैं, ठीक है। तो वही मनुष्य ऐसे ही जो होता है, मनुष्य जो है अच्छा मनुष्य होता है और वही मनुष्य जो मनुष्य के लिए मरे। पूरा पढ़ लेते हैं इसको अच्छे से कि भाई इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाहता है। कवि ये बताना चाह रहा है कि भाई जो उदार मनुष्य होते हैं, श्रेष्ठ मनुष्य होते हैं, उन्हीं का जीवन जो है बहुत अच्छा होता है। उनके जीवन का वो महत्व बता रहे हैं कि अगर आप एक अच्छे प्राणी बनते हैं, बेसिकली आपको क्या मॉरल दिया जा रहा है कि आप एक अच्छे इंसान बने, तो कहते हैं कि अच्छे मनुष्य का जो जीवन है उसका क्या महत्व है, ये वर्णन यहाँ पर हो रहा है। तो बताते हैं कि जो दूसरों के लिए जीता है उनका जीवन एक कहानी बन जाता है, कहानी बन जाता है जिसे लोग पढ़ते हैं। सरस्वती बखानती मतलब किताबों में ही उनका जिक्र किया जाता है, लोग जगह जगह उनके बारे में लिखते हैं, लोग जो है फिर उसे पढ़ते हैं। तो सरस्वती भी तो उन्हीं का गुणगान करती है, यानी किताबों में तो उनका ही गुणगान होता है। और ऐसे व्यक्ति जो होते हैं, धरती भी ऐसे उदार मनुष्य को जन्म देकर उनके प्रति अपना आभार प्रकट करती है, है ना। धरती भी ऐसे उदार मनुष्य को जन्म देकर उनके प्रति अपना आभार प्रकट करती है जो इस संसार में एकता और आत्मीयता का भाव रखते हैं, है ना। लोगों में एकता लाते हैं, आत्मीयता का भाव रखते हैं, प्रेम का भाव रखते हैं, इस संसार में आते हैं ना, तो ऐसे जो लोग होते हैं उनका यश जो है पूरे संसार में फैल जाता है। लोग उन्हें बहुत पसंद करते हैं, लोग उन्हें बहुत प्यार करते हैं और वास्तव में वह सभी प्राणियों में श्रेष्ठ होता है ना, सबसे अच्छा होता है और पूजनीय माना जाता है। लाइक वो इतना अच्छा प्राणी बन जाता है कि लोग उसकी फिर पूजा करने लगते हैं। वह अपना सारा जीवन दूसरों के कल्याण में लगा देता है, अच्छे कामों में लगा देता है। तो बताते हैं कवि कि सच्चा मानव तो वही होता है जो बाकी लोगों के लिए जीता है, संसार के लिए जीता है। उन्होंने पीछे बताया ना, अपने लिए तो कौन जीता है भाई, पशु जीता है। चलो यहाँ कुछ अच्छे उदाहरण दिए हुए हैं, ये पढ़ते हैं। क्षुधार्त रंति देव ने दिया करस्त थाल भी, तथा दधीची ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। उशीनर क्षितीश ने स्वमास दान भी किया, सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। यहाँ पर आपको ना क्या किया है कवि ने, बहुत अच्छे अच्छे कुछ एग्जाम्पल दिए हैं ऐसे लोगों के। देखो सबसे पहले देखो क्षुधार्त क्या होता है, थोड़ा सा यहाँ थोड़ा ध्यान से समझना। क्षुधार्त होता है भूख से परेशान, और कौन थे भूख से परेशान? रंती देव, ये एक राजा थे, तो ये बहुत परेशान थे भूख से। उन्होंने करस्त थाल भी, करस्त थाल मतलब होता है कर में, उनके हाथ में जो पूरा थाल था ना वो भी दान में दे दिया था। वो खुद स्वयं बहुत भूखे थे, रंती देव जो थे वो खुद बहुत भूखे थे, क्षुधार्त थे, भूखे थे, भूख से बहुत परेशान थे, लेकिन कर में उनके हाथ में जो थाल था भरा हुआ भोजन से, वो भी उन्होंने दान में दे दिया। तथा दधीची ने दिया परार्थ अस्थि जाल भी। और जो दधीची ऋषि थे ना, उन्होंने क्या किया था, अपनी पूरा हड्डियों का जो समूह है वो देवताओं को दे दिया था, वज्र बनाने के लिए दिया था अपनी अस्थियों का जाल, उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए थे। उशीनर क्षितीश ने स्वमास दान भी किया, और उशीनर देश के राजा जो शिवी थे ना, उन्होंने भी खुशी खुशी अपना जो मांस है वो कबूतर की जान बचाने के लिए दान में दे दिया था। सहर्ष वीर कर्ण ने शरीर चर्म भी दिया, और जो कर्ण थे, कुंती पुत्र जो कर्ण थे, उन्होंने भी खुशी खुशी अपना पूरा चर्म जो है वो दा, वो क्या किया था, अपना कवच उतार कर दे दिया था, है ना। उसमें उनके पूरी खाल भी निकल आई थी जो उनके शरीर पर बचपन से था जब पैदा हुए थे। अनित्य देह के लिए अनादि जीव क्या डरे, और हमारी तो ये जो देह है ये तो एक ना एक दिन समाप्त हो ही जाएगी, इसके लिए क्या डरना, ठीक है। और शेष मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए मरता है। तो ध्यान से समझ लो इसको कि जो पंक्तियाँ हैं, प्रस्तुत पंक्तियाँ हैं, इसमें कवि ने क्या कहा है कि भाई समाज कल्याण के कल्याण करने वाले कुछ उदाहरण दिए हैं, जो ऐसे लोगों के उदाहरण दिए हैं जो समाज का कल्याण करते हैं या जिन्होंने समाज का कल्याण किया था, ये बोल सकते हैं। और वो समझाने का प्रयास करते हैं कि उसी मनुष्य का जीवन सफल होता है जो दूसरों के लिए जीता है। आज देखो हम रंती देव के बारे में पढ़ रहे हैं, आज हम कर्ण के बारे में पढ़ रहे हैं, हम दधीची जी के बारे में, तो सरस्वती कथा बखान ही रही है ना एक तरीके से उनकी, है ना। तो वही बात कह रहे हैं कि भाई क्या हुआ था कि राजा रंतिदेव के ने अपने सामने खड़ा, अपने सामने पड़ा हुआ, उनके हाथ में, उनके कर में जो भोजन का थाल था वो भी एक भिक्षु को दान में देते, जबकि वो स्वयं बहुत भूखे थे। ऐसे ही अगला एग्जाम्पल उन्होंने महर्षि दधीची का दिया, जब असुरों के वध के लिए, जब राक्षसों के वध के लिए उनके अस्थि जाल, उनकी अस्थियों का दान मांगा गया था, तो भी उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अपनी अस्थियां भी दान में दे दी थी एक तरीके से। दानवीर कर्ण ने क्या किया था, अपना पूरा कवच कुंडल उतार दिए थे, और गंधार नरेश शिवी ने क्या किया था, अपने शरीर का पूरा जो मांस है वो कबूतर के प्राण की रक्षा करने के लिए दे दिया था। और ये शरीर तो कहते हैं कि नश्वर है, ये तो समाप्त हो ही जाएगा, आत्मा तो अमर है, अच्छे कर्म करिए। तो फिर हम इस नश्वर शरीर के लिए वो कहते हैं कि मृत्यु से इंसान क्यों डरता है, सच्चा मनुष्य वही है जो दूसरे मनुष्य के कल्याण के लिए जीता है और दूसरों के हित के लिए मरता भी है एक तरीके से। सहानुभूति चाहिए, महाविभूति है यही, वशीकृता सदैव है, बनी हुई स्वयं मही। विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा, विनीत लोक वर्ग क्या न, क्या न सामने झुका रहा। आहा वही उदार है, परोपकार जो करे वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बहुत बढ़िया लाइनें दी हैं। सहानुभूति चाहिए, दया चाहिए, करुणा चाहिए, किसमें चाहिए भैया? इंसान में, अच्छे इंसानों में ये सब गुण होने चाहिए। <clears throat> महाविभूति है यही, महाविभूति यानी कि इंसान की सबसे बड़ी संपत्ति यही है। भाई क्या संपत्ति है इंसान की सबसे बड़ी? कि उसके अंदर कम से कम सहानुभूति तो हो। अगर आपके पास आपके मन में काइंडनेस नहीं है, आपके मन में दूसरों के लिए प्यार नहीं है, तो आपके पास कितना भी धन है बेकार है। क्योंकि महाविभूति आपकी सबसे बड़ी पूंजी क्या होती है? आपकी बड़े सबसे बड़ी पूंजी यही होती है कि आप जो हैं वो दूसरों के प्रति सहानुभूति रखें। ठीक है, कवि ने सहानुभूति को हमारी सबसे बड़ी पूंजी बताया है। यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चंस में आता है, याद कीजिएगा कि कवि ने सहानुभूति को हमारी सबसे बड़ी पूंजी इसीलिए कहा है क्योंकि इससे आप किसी के भी मन को जीत सकते हैं, पैसे से आप हर एक को नहीं जीत सकते हैं। ठीक है, और फिर क्या कहा उन्होंने, क्योंकि इस सॉरी आपको उदार और महान बनाती है। ये ऐसी चीज़ें क्या करती हैं भाई, आपको है ना उदार बनाती हैं, महान बनाती हैं। सहानुभूति चाहिए, सहानुभूति होनी चाहिए, सबसे अच्छा गुण आपके अंदर महाविभूति है, यही यही आपकी सबसे बड़ी पूंजी है। वशीकृता सदैव है, बनी हुई स्वयं वही। तो वो यही कहते हैं कि अगर मतलब क्या है कि भाई सहानुभूति आपको उदार और महान बनाती है, दूसरों के प्रति दया और सहानुभूति के व्यवहार करके आप संपूर्ण धरती को अपने वश में कर सकते हैं। ये वशीकृता है, आपके ये गुण जो हैं ये आपके वश में कर देंगे सभी लोगों को, क्योंकि अगर आप मन को जीत लेंगे तो आपके वश में सभी आ जाएंगे। बनी हुई स्वयं मही, ठीक है, तो मही यानी कि ईश्वर भी ऐसे लोगों को जो है वो उनके वश में आ जाते हैं एक तरीके से, ईश्वर भी उनकी बात सुनते हैं जो अच्छे लोग होते हैं।
नेक्स्ट बात देखो, विरुद्धवाद बुद्ध का दया प्रवाह में बहा। तो वो यही बात बता रहे हैं यहाँ पर कभी कि देखो भाई, यहाँ पर महात्मा बुद्ध का मैं एग्जाम्पल दिया, ठीक है। तो महात्मा बुद्ध ने क्या किया था, उस समय जितनी भी गलत धारणाएं थी उनका विरोध किया था और अंत में उन्होंने लोगों ने उनकी बात माननी पड़ी थी। और वो इतना क्या हुआ था कि उन्हें उन्होंने सबके दुख देखे तो उनसे दुख दिया नहीं गया, देखा नहीं गया, तो वो दया प्रवाह में बह गए थे, बिल्कुल उनको बहुत दया आ गई थी। विनीत लोक वर्ग का क्या ना सामने झुका। अब देखो महात्मा बुद्ध ने सबके विरोध के बावजूद भी खुद को राजा ना बनाकर लोक कल्याण में लगा दिया था। वो चाहते तो राजा के जीवन अच्छे से जी सकते थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, विरुद्धवाद हुआ होगा ज़रूर, क्योंकि वो उन्हें राजा बनना चाहिए था, लेकिन उन्होंने उस समय इस सब बातों का विरोध किया और वो बिल्कुल दया प्रवाह में बह गए थे। उन्हें बहुत दया आई थी, उन्होंने बूढ़ा व्यक्ति देखा था, उन्होंने मृत्यु देखी थी किसी की, ठीक है। तो वही कहते हैं, तो क्या आज ऐसा नहीं है कि हम मतलब जो भाई मन संसार के खिलाफ भी जाके उन्होंने कोई काम किया हो तो भी क्या संसार आज उनके सामने नहीं झुकता? झुकता है। अगर आप सत्य का अच्छे रास्ते पे चलते हैं तो शुरुआत में हो सकता है आपको जो है मुश्किलें आएँ, लेकिन बाद में तो लोग आपकी बात मानते हैं, आपके सामने झुकते हैं। इसका उदाहरण बुद्ध का दिया हुआ है उन्होंने। आहा वही उदार है परोपकार जो करे, तो कहते हैं तथा वही ये बात तो सत्य है कि जो है जो उदार तो वही व्यक्ति होता है, परोपकारी व्यक्ति तो वही होता है, वास्तव में वही परोपकारी होता है जो दूसरों के लिए जीता है, वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, अर्थात जो दूसरों के लिए जिए दूसरों के लिए मरे, वही अच्छा मनुष्य कहलाता है। रहो न भूल के कभी मदान तुच्छ वित्त में, सनात जान आपको करो न गर्व चित्त में, अनाथ कौन है यहाँ त्रिलोकनाथ साथ हैं, दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल खाते, अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, और वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर लाइनें लिखी हुई हैं यहाँ पर। रहो न भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, कभी कहना चाहते हैं कभी भी आप मदांध में मत रहिए, मद में अंधे मत रहिए, घमंडी मत बनिए। तुच्छ ये बिल्कुल बेकार है। आपके पास जो वित्त है ना, ये जो पैसा है, वित्त मतलब पैसा एक तरीके से, तो कभी भी अपने पैसे पर, आप इस तुच्छ पैसे पर, इस बेकार के पैसे पर घमंड मत करो। इंसान अपने साथ सुई भी नहीं ले जा सकता ऊपर, ठीक है। तो ऐसी चीज़ पे घमंड करने का क्या फ़ायदा। हमारे साथ ऊपर क्या जाता है, हमारे कर्म जाते हैं। आप अच्छा करते हैं तो आपको अगले जन्म में जीवन अच्छा मिलेगा, आप खराब करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपको बीमारियां मिलेंगी, आपका जीवन खराब होगा। तो वो यही कह रहे हैं कि आप इस मदांध तुच्छ में मत रहिए, मद में अंधे मत रहिए, तुच्छ मतलब बेकार के वित्त के, है ना, इसके घमंड में मत रहिए। सनात जान आपको करो ना गर्व चित्त में, और आप ये अपने आप को सनाथ जान के कि आपके पास आपके माता पिता हैं, आप सनाथ हैं। अनाथ कौन होता है? जिसके माता पिता नहीं होते। सनाथ कौन होता है? जिसके माता पिता होते हैं। तो ये कभी ये भी कह रहे हैं, देखो ना तो तुम पैसे का घमंड करो, ना तो तुम अपने आप को सनाथ हो इस बात का घमंड करो, है ना। सनाथ हो, आपके पास माता पिता हैं, क्योंकि अनाथ कौन है यहाँ? त्रिलोकनाथ साथ है। अनाथ तो धरती पर कोई है ही नहीं, क्योंकि सबके साथ तो ईश्वर हैं। त्रिलोकनाथ तो सबके साथ है, सबके पिता तो त्रिलोकनाथ हैं, ईश्वर हैं। दयालु दीन बंधु के बड़े विशाल खाते हैं, और ईश्वर के हाथ तो जो है बहुत विशाल हैं। अतीव भाग्यहीन है अधीर भाव जो धरे, अतीव भाग्यहीन है।
अधीर भाव जो धरे और वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, ठीक है। तो सच्चा मनुष्य तो वही है जो जग कल्याण में जो है उनके जग कल्याण के ही काम करता है, ठीक है। और आवश्यकता पड़ने पर अपने शरीर तक का बलिदान करने से वो कभी भी पीछे नहीं हटता है। तो चलो स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं फिर से यही वाला कि रहो ना भूल के कभी मदांध तुच्छ वित्त में, ठीक है। पूरा पंक्तियाँ पढ़ लेना, मैं अर्थ बताती हूँ कि इन पंक्तियों में कवि ने अहंकारी ना बनने के लिए हमें कहा है। बेसिकली अहंकार मत करना, किस चीज़ पे अहंकार नहीं करना हमें, अपने धन पर नहीं करना, माता पिता पे नहीं करना, ठीक है। और वो यही समझाने का प्रयास करते हैं कि धनवान होने पर अहंकार में अंधे मत बनो, ये धन तो आता जाता रहता है, उसे पाकर घमंड करना मूर्खता है। ईश्वर तो परम पिता है, है ना। कोई भी इंसान जो है वह धरती पर अनाथ नहीं है, क्योंकि सबके माता पिता के रूप में ईश्वर हैं, संसार के पालक और संरक्षक ईश्वर हैं, इसीलिए कोई स्वयं को अनाथ ना समझे। कई बार मनुष्य अपने परिजनों को लेकर, अपने धन को लेकर स्वयं को सनाथ समझने लगता है और घमंडी हो जाता है, लेकिन ऐसा मानव सच्चा मानव नहीं है। सच्चा मनुष्य तो वही है जो जग कल्याण करता है, लोगों का कल्याण करता है, लोगों को प्यार देता है, अच्छे काम करता है, आवश्यकता पड़ने पर वो अपने शरीर तक का बलिदान दे देता है, पीछे नहीं हटता कभी भी। तो ऐसा व्यक्ति जो होता है वो कैसा होता है? वह प्राणी भाग्यहीन है, वो कह रहे हैं, जो असंतुष्ट और अशांत रहता है, अतृप्त रहता है, ठीक है ना। भाग्यहीन है अधीर भाव जो करे, है ना, जो अधीर भाव करता है वो तो भाग्यहीन है। जो हर वक्त असंतुष्ट रहता है, है ना, उतावलेपन में रहता है, तो वो भाग्यहीन है, उसको भाग्यहीन कहा है यहाँ पे। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, समक्ष ही स्वभाव जो बढ़ा रहे बड़े बड़े, परास्वलंब से उठी तथा बढ़ो सभी, उठो तथा बढ़ो सभी, अभी अमृत अंक में अपंक हो चढ़ो सभी, रहो न यूं कि एक से न काम एक का सरे, और वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। तो चलिए अगली पंक्तियाँ देख लेते हैं। अनंत अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े। भाई देखो अंतरिक्ष जो है उसका कोई अंत नहीं है, इसलिए उसे अनंत कहा गया है। अंतरिक्ष मतलब आकाश, आकाश का कोई अंत नहीं है, तो अनंत अंतरिक्ष में, ना समाप्त होने वाले अंतरिक्ष में अनंत देव हैं खड़े, अनगिनत देवी देवता खड़े हैं, और समक्ष की स्वभाव जो बढ़ा रहे बड़े बड़े, समक्ष मतलब सामने, स्वभाव यानी कि अपनी बाहें, वो अपनी बाहें फैलाकर आपका स्वागत करेंगे अगर अगर आप अच्छे व्यक्ति हैं तो, ठीक है। इन पंक्तियों में कवि मनुष्य को परोपकार करने और अच्छे मतलब मानव कल्याण के काम करने के लिए कह रहा है, और वो यही समझाना चाह रहा है कि कवि के अनुसार ऐसा जीवन जियो जो मतलब दूसरों के भले के लिए ही हो, और ऐसे लोग जो दूसरों का भले के लिए जीते हैं ना, तो ईश्वर जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनकी मदद करते हैं, ठीक है। ऐसे लोग तो देवता की तरह होते हैं, वो बताते हैं कि, ठीक है। और क्या कहते हैं कि भाई वो भगवान जो है उनके लिए बाहें फैलाकर खड़े होते हैं आकाश में, अनंत अंतरिक्ष में, और वो कहते हैं कि भाई तुम सब उठो, दूसरों के परोपकार के काम करो, और सब क्या करो कि अपना सब घमंड वगैरह त्याग कर क्या करो, अमृत अंक में, अंक मतलब होता है गोदी में जाकर बैठ जाओ, किसकी, देवताओं की। और गोदी में कौन बैठाएगा, अपंक होकर, मतलब कलंक रहित होकर, है ना। देवताओं की गोद में आप कब बैठ सकते हो, जब आप कलंक रहित हो, आप कोई बुरे काम ना करके गए हो। और वो कहते हैं रहो नहीं कि काम से न काम और का सरे, ऐसे काम मत करो कि सिर्फ तुम्हारा ही काम बने, मतलब दूसरों के काम भी आओ बेसिकली। और वही मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं। मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। पुराण पुरुष स्वयं भू पिता प्रसिद्ध एक है। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य वेद है, परंतु अंतरैक्य में प्रमाणभूत वेद है। अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की व्रता हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। देखो, मनुष्य मात्र बंधु है, यही बड़ा विवेक है। विवेक की बात मतलब कि समझदारी की बात है कि हम सब आपस में क्या हैं भाई, हम सब आपस में भाई भाई हैं, है ना। पूरी धरती जो है रिश्तों में बंधी हुई है। क्यों बंधी हुई है? क्योंकि पुराण पुरुष स्वयंभू पिता प्रसिद्ध एक है। क्योंकि सब के पुराणों में क्या लिखा हुआ है, यही तो लिखा है कि परमात्मा जो है हम सब के जो हैं वो पिता हैं। स्वयंभू मतलब जो स्वयं पैदा हुए थे भाई, बाकी लोग जो हैं उनके माता पिता का वर्णन है, लेकिन जो परम पिता परमेश्वर हैं बेसिकली जिन्होंने <clears throat> पूरे ब्रह्मांड की रचना की है, उनको कहा जा रहा है स्वयंभू। वो स्वयं जो है उत्पन्न होने वाले हैं और वही सबके पिता हैं। अगर वही सबके पिता हैं तो हम सब क्या हैं, एक दूसरे के भाई बंधु हैं। फलानुसार कर्म के अवश्य बाह्य भेद है। आपने जैसे कर्म किए होंगे उसी के अनुसार आपका जीवन है। तो बाह्य भेद इसीलिए अलग है कि कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई काला है, कोई गोरा है, सुखी है, दुखी है, आपकी ये सब कर्मों के अनुसार है। परंतु अंतरैक्य में प्रमाणभूत वेद है। अंतरैक्य क्या होता है? आपकी आत्मा, ठीक है, अंत अंतःकरण आपकी, ठीक है। तो वो क्या कह रहे हैं कि ये प्रमाणभूत वेद है। प्रमाणभूत मतलब ये चीज़ तो साक्षी है। और क्या है, अनर्थ है कि बंधु ही न बंधु की वृथा हरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। वो कहते हैं कि बड़े अनर्थ की बात है कि आज भाई भाई के ही काम नहीं आता है ना, तो ये तो बहुत ही ख़राब बात है। तो चलो ढंग से इसको समझ लेते हैं कि इन पंक्तियों में मैथिली शरण गुप्त जी यही बताना चाहते हैं कि जो समस्त मानव जाति है वो एक दूसरे की सहायक बने, क्योंकि सबको अपना भाई बंधु माने, अपना सगा माने, सबसे प्रेम करे, क्योंकि संसार में ऐसे ही लोग विवेकी माने जाते हैं, विवेकी माने जाते हैं यानी समझदार माने जाते हैं। और संसार में जो है बहुत ज़्यादा विविधता केवल मनुष्य के कर्मों के अनुसार होती है। सबका पिता तो समान ही है ना, परमपिता ईश्वर की संतान है हम सभी। लेकिन सभी के जीवन में जो अंतर होता है कि कोई अमीर होता है कि कोई गरीब होता है, ये सब बाहरी भेद जो होते हैं सभी प्राणियों में उनके कर्मों के अनुसार होते हैं। सबके रचयिता कौन है? केवल एक परमपिता, स्वयंभू, स्वयं उत्पन्न होने वाले परमपिता हैं। सब में एक ही चेतना, एक ही प्राण, सबकी आत्मा जो है उसमें सिर्फ ईश्वर का ही वास है, ठीक है। एक ही ईश्वर सब में समाये हुए हैं, सबकी आत्मा में एक ही ईश्वर समाये हुए हैं। फिर भी विडंबना देखो आज कि धरती पर कैसी धरती हो गई है कि भाई ही भाई की जो है विपदा नहीं समझ पाता, लोग एक दूसरे से प्यार नहीं करते, एक दूसरे के दुख को कम करने का प्रयास नहीं करते। यदि इस संसार का सबसे बड़ा अनर्थ कोई, और यही बात वो कह रहे हैं संसार के लिए सबसे बड़ी अनर्थ की बात है, और मनुष्य का कर्तव्य यही है कि वह परस्पर भाईचारे की भावना स्थापित करे, और यही सच्ची मनुष्यता है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। चलो अभिष्ट मार्ग में सहर्ष खेलते हुए, विपत्ति विघ्न जो पड़े उन्हें ढकेलते हुए, घटे न हेल मेल हाँ बढ़े न भिन्नता कभी, अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे, वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। चलिए भाई अभिष्ट मतलब इच्छित मार्ग पे, भाई चलो अभिष्ट मार्ग पे, जो जिस मार्ग की आपने इच्छा करी है, ठीक है, आप जो भी बनना चाहते हो जीवन में, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, इंजीनियर बनना चाहता है, जो भी बनना चाहता है, अभिष्ट मार्ग आपकी इच्छा वाला जो मार्ग है उस पर साहर्ष खेलते हुए चलो। साहर्ष मतलब खुशी खुशी उस मार्ग पे आप चलते जाइए। विपत्ति विघ्न जो भी पड़ता है उसे ढकेलते हुए आप चलती है। भाई अगर आप कोई अच्छा काम करना चाहते हैं, आप कुछ बनना चाहते हैं, तो डेफिनेटली उसमें कुछ ना कुछ विपत्तियाँ आएंगी, परेशानियाँ आएंगी, संकट आएंगे, लेकिन आप उन सबको ढकेलते हुए आगे चलें। घटे ना हेल मेल, हाँ बढ़े ना भिन्नता कभी, मगर आपकी मंजिल के बीच में ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका हेल मेल किसी से घटे, है ना, भाईचारा आपका घटे, आपका प्यार दूसरों से कम हो और भिन्नता बढ़ जाए एक दूसरे से, मतलब आपके मन में दूरियां आ जाएं। अतर्क एक पंथ के सतर्क पंथ हो सभी, आप तो सभी जो है एक मुसाफिर हो धरती पर एक तरीके से, है ना, और सब यात्री हो, तो सबको एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए, तभी समर्थ भाव है कि तारता हुआ तरे। तो समर्थ भाव तो यही है, है ना, कि सब जो है एक दूसरे को तारते हुए चलें, एक दूसरे की मदद करते हुए सबको साथ लेकर आगे बढ़े। वही मनुष्य है कि जो मनुष्य के लिए मरे। फिर से पढ़ते हैं, इनकी व्याख्या अच्छे से करते हैं। इन पंक्तियों में जीवन में बहुत बताते हैं कि भाई आप जो भी इच्छित मार्ग पर आप आगे बढ़ना चाहते हो, आप आगे बढ़ते जाओ, जो भी रुकावटें आती जा रही हैं उसे हटाते जाओ। हमें विपत्तियों से कभी भी डरना नहीं चाहिए, कभी भी घबराना नहीं चाहिए। अपने लक्ष्य को हमें बस निर्धारित कर लेना चाहिए, फिर उस पर बढ़ते ही जाना चाहिए। अंतिम लक्ष्य में लक्ष्य जो है वो समाज में एकता और भाईचारा लाना ही होना चाहिए सबका। और ये जो लक्ष्य है ना, इसको प्राप्ति करने के लिए हमें बिल्कुल प्रयासरत रहना चाहिए, हमें खूब कोशिश करते रहना चाहिए। लेकिन ये भी याद रखना चाहिए कि हम अपनी मंजिल पाएँ, उसके लिए हमें जो रास्ते में, हम जो जीवन के इस रास्ते में चल रहे हैं, कभी भी हमारे मतभेद नहीं होने चाहिए, उन्हें हमें समाप्त कर देना चाहिए, सबको मिलजुल कर रहना चाहिए। सफलता में भी हमें साथ साथ सारे अपनी सफलता तो हमें देखनी ही है, लेकिन साथ साथ हमें दूसरों को भी सफल बनाने की कोशिश करनी चाहिए, उन्हें भी साथ लेते हुए चलना चाहिए। और यही वो कहते हैं, यही बात जो है वो सच्चा समर्थ भाव है, और सच्चा मनुष्य वही है जो दूसरों के लिए जीता है। ठीक है, तो यहाँ पर होती है हमारी ये वाली कविता भी समाप्त। वीडियो के अच्छी लग रही हो तो ज़रूर लाइक करते रहना और शेयर करते रहना, सब्सक्राइब करते रहना चैनल को। और अब हम अपनी नेक्स्ट कविता करेंगे, पर्वत प्रवेश में पावस। पर्वत प्रदेश में पावस ये किसके द्वारा रचित है भाई? सुमित्रानंदन पंत जी द्वारा रचित है। चलिए शुरू करते हैं। पावस ऋतु थी पर्वत प्रदेश पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश। पावस मतलब क्या था? पावस ऋतु का मतलब होता है वर्षा ऋतु। तो पर्वतों पर क्या है कि भाई वर्षा ऋतु थी और पल पल परिवर्तित प्रकृति वेश, वेश मतलब होता है कपड़े बेसिकली, है ना। तो प्रकृति वेश यहाँ पर क्या हो रहा है? प्रकृति का रूप, प्रकृति अपने कपड़े बदल रही है, मतलब प्रकृति क्या कर रही है भाई, है ना, अपने कपड़े बदल रही है, मतलब अपना रूप बदल रही है। हो क्या रहा है, बार कभी बारिश आ जाती है ना, कभी घने बादल छा जा रहे हैं, कभी एकदम तूफान आ रहा है, अभी बताएंगे आगे। मेखलाकार पर्वत अपार अपने सहस्त्र द्रग सुमन फाड़। मेखलाकार का क्या मतलब होता है? जैसे करधनी के आकार की जो पहाड़ की ढाल होती है ना, उसको कहा जा रहा है। करधनी जो कमर में बांधती है ना स्त्रियां, उसके आकार की जो पहाड़ की ढाल है उसको कहा जा रहा है। और अपने मेखलाकार पर्वत अपार अपने सहस्त्र दृग सुमन फाड़। दृग सुमन किसे कहा जाता है भाई? जो पुष्प रूपी आँखें हैं, जो पहाड़ पे जो फूल उग रहे हैं उसकी बातें कर रहे हैं। और अवलोक रहा है बार बार नीचे जल में निज महाकार। अवलोक रहा है मतलब देख रहा है नीचे जल में जो तालाब है ना, पर्वतों के नीचे जो तालाब है उसमें महान आकार तालाब अपना देख रहा है। तो चलिए अच्छे से कर लेते हैं इसको। कवि यहाँ बताता है कि कवि ने क्या किया है भाई, पहाड़ों का उस समय का वर्णन किया है जिस समय वर्षा ऋतु होती है, ठीक है। उस समय जो है प्रकृति क्या करती है भाई, अपना जो है वो रूप बदल रही है, बदलती हुई दिखाई देती है। तो कहीं कभी क्या होता है भाई, कभी रूप कैसे बदलेगा, कहीं धूप होता है, कहीं कोहरा हो रहा है, कभी पल में बारिश तेज़ हो जा रही है। और क्या हो रहा है, इनसे इन सबका सुंदर चित्रण जो है वो कवि ने किया है। और कवि बताते हैं कि पर्वत क्या कर रहे हैं भाई, अपना प्रतिबिंब देख रहे हैं। मेखलाकार पर्वत जो हैं, करधनी के आकार के जो पर्वत हैं, वो अपने दृग सुमन को फाड़ फाड़ कर, यानी कि अपनी जो पुष्प रूपी आँखें हैं उनसे क्या देख रहे हैं कि भाई अपने नीचे जो जल में जो तालाब बह रहा है, तालाब का पानी रुका हुआ है तो उसमें अपना प्रतिबिंब देख रहे हैं। पर्वत अपना प्रतिबिंब जब तालाब में देखते हैं तो ऐसा लगता है कि मानो पर्वत दर्पण में अपना रूप देख रहे हो, है ना, शीशे में अपना रूप देख रहे हो। और वह अपनी अनेक पुष्प रूपी आँखों से जल में अपना विशाल रूप को देखते हैं। और तालाब का पानी क्योंकि साफ और बिल्कुल पारदर्शी है, इसीलिए वो बता रहे हैं कि वो दर्पण का काम कर रहा है, जिसके चरणों में पला ताल दर्पण सा फैला है विशाल, है ना। तो पर्वतों के चरणों में पला ताल, ताल मतलब तालाब जो है पर्वतों के चरणों में ये पर्वत बने हुए हैं बेसिकली। रुको, हाँ ये पर्वत बने हुए हैं तो यहाँ पर जो है तालाब बह रहा है, इसीलिए इसको ऐसा कहा जाएगा। गिरिका गौरव गाकर झरझर मद में नस नस उत्तेजित कर मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्झर। गिरी का गौरव गाकर झरझर, गिरी का गौरव, गिरी मतलब किसको कहा जाता है भाई, गिरी कहा जाता है पहाड़ को, पर्वत को, ठीक है। और गौरव गाना, गौरव गाना मतलब क्या होता है, उसके बारे में अच्छी अच्छी बातें करना। झरझर कौन गिर रहा है, झरझर गिर रहे हैं झरने, है ना। और मद, मद मतलब मस्ती में नस नस उत्तेजित हो जाती है जब इस तरह के झरने गौरव गौरव गाते हुए गिरते हैं। सुनो अच्छे से कि इन पंक्तियों का क्या भावार्थ होता है कि पर्वतों पर बहने वाले जो झरने होते हैं ना, उनकी आवाज़ जो है वो कल कल करके ऐसे प्रतीत होती है कि जैसे मानो वो पर्वतों का गुणगान गा रहे हों, गिरी का गौरव गा रहे हों, है ना। गिरी मतलब पर्वत का, उनके बारे में अच्छी अच्छी बातें कर रहे हों, मद में नस नस उत्तेजित कर देते हैं जब, मतलब बहुत ही हमें अच्छा लगता है, है ना। <clears throat> जब हम इस तरह की आवाज़ सुनते हैं और हमें ऐसा लगता है जैसे पर्वतों की वो उनका गुणगान कर रहे हों, ठीक है। अब आगे आते हैं, मोती की लड़ियों से सुंदर झरते हैं झाग भरे निर्जन। और वो कैसे लग रहे हैं, मोती की लड़ियों के समान। तेज रफ्तार से जो झरने आ रहे हैं वो कैसे दिख रहे हैं, बिल्कुल मोती की लड़ियों के समान प्रतीत हो रहे हैं। और झरते हैं झाग भरे निर्झर, जब वो नीचे पानी गिरता होगा तो एकदम झाग हो जाते होंगे ना, इसीलिए उसको ऐसा बोल रहे हैं कि वो झाग एकदम मोती की लड़ियों जैसे दिखाई दे रहे होते हैं। गिरिवर के उर से उठ उठ कर उच्च आकांक्षाओं से तरवर, और गिरिवर मतलब पर्वतों के उर यानी कि हृदय से उठ उठ कर, पर्वतों के हृदय पर जो पेड़ लगे हुए हैं बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, उठ उठ कर उच्च आकांक्षाओं से तरवर, अपनी उच्च आकांक्षाओं से कहाँ देख रहे हैं वो सारे तरवर यानी कि पेड़ झाँक रहे हैं नीरव नभ पर, वो ऊपर मतलब आकाश की तरफ जो है वो देख रहे हैं। नीरव नभ क्या होता है, बिल्कुल शांत आकाश, ठीक है।
झाँक रहे हैं नीरव नभ पर, अनिमेश अटल कुछ चिंता पर। अनिमेश का मतलब क्या होता है? एक टक, ठीक है? तो इन पंक्तियों में वो क्या कह रहे हैं कि पर्वतों पर जो बहते हुए झरने हैं, वो कल कल की आवाज़ से ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे कि मानो पर्वतों का वो गुणगान कर रहे हैं और हमारी नस नस में वो बिल्कुल उत्तेजना भर देती है ये आवाज़ें, हमें बहुत अच्छा लगता है। तेज रफ्तार से जो बहते हुए झरने हैं वो बिल्कुल मोतियों की लड़ियों के समान लग रहे हैं, क्योंकि वो जब गिरते हैं तो बिल्कुल सफ़ेद मोती की तरह नीचे झाग से हो जाते हैं, बिल्कुल मोती की लड़ियों जैसे प्रतीत होते हैं। पर्वतों के आसपास बड़े बड़े जो वृक्ष है, उसके जो हृदय पर कहना चाहिए, पर्वतों के हृदय पर जो हैं, पर्वतों पर जो हैं वो जो बड़े बड़े वृक्ष लगे हुए हैं, वो शांत आकाश को जो है वो एक टक देख रहे हैं बिल्कुल, और ऐसा लगता है जैसे कि जो पेड़ हैं वो किसी चिंता में डूबे हुए हों। उड़ गया अचानक लो भूधर, है ना, भूधर मतलब अचानक से जो है पर्वत है वो एकदम कहीं खो गए, वो हमें एकदम से दिखाई नहीं दे रहे। रुको, एक भूधर मतलब पहाड़, राइट, ठीक है। तो वो अचानक से कहीं खो गए हैं और फड़का अपार पारद के पर रवशेष रह गए हैं निर्झर, है टूट पड़ा भू पर अंबर। बहुत बढ़िया बात है। धस गए धरा के, धस गए धरा में सभ्यशाल, उठ रहा धुआँ जल गया ताल, यो जलद यान में विचर विचर था इंद्र खेलता इंद्रजाल। बहुत बढ़िया लाइन है। भूधर मतलब क्या होता है भाई? भूधर का मतलब होता है पहाड़। तो क्या हुआ अचानक से, पारद मतलब पारद के पारे के समान ध्वल यानी कि बिल्कुल सफ़ेद और चमकीले पंख, ठीक है। और रव किसे कहते हैं? रव मतलब होता है शेष, केवल आवाज़ का रह जाना, ठीक है। और सभ्य मतलब होता है भय के साथ, सा भय मतलब भय के साथ, सभ्य नहीं है, सा भय, भय के साथ। शाल एक वृक्ष का नाम बताया, जलद यान मतलब यान रूपी, बादल रूपी मतलब विमान, बादल की तरह जो विमान होता है। विचर मतलब घूम रहा है, इंद्रजाल मतलब जादूगरी दिखा रहा है बेसिकली। तो पढ़ो अच्छे से कि कवि ने क्या वर्णन किया। रव शेष रह गए हैं निर्झर, कि कहा कवि ने बताया कि पहाड़ों पर वर्षा ऋतु होने के बाद परिवर्तनों का बहुत एकदम उन्होंने बहुत बढ़िया चित्रण किया। और अंततः उन्होंने क्या कहा कि भी दृश्य में क्या हो रहा है, बादल जब अचानक आकाश को एकदम घेर लेते हैं तो ऐसा लगता है कि वृक्ष नीचे जो है धंस गए हों, है ना, केवल रव जो है वो शेष रह गया हो निर्झर, और ऐसा लग रहा है जैसे आकाश जो है वो नीचे धरती पर आ गया और रव मतलब केवल शेष रह गई है। क्या आवाज़ें, रव शेष रह गए हैं निर्झर मतलब आप केवल आवाज़ें ही जो हैं केवल शेष रह गई हैं, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। टूट पड़ा भू पर अंबर, और ऐसा लग रहा है जैसे कि धरती पर अंबर टूट पड़ा हो। धस गए धरा में सब शाल, और ऐसा लग रहा है कि जो शाल के वृक्ष हैं वो कहाँ धस गए हों, धरा अर्थात धरती में नीचे कहीं धस गए हों, दिखाई नहीं दे रहे हैं, ठीक है। बहुत तेज बारिश हुई होगी क्योंकि, और उठ रहा धुआँ जल गया ताल, और धुआँ उठने से क्या मतलब है, पूरे कोहरा छा गया, ठीक है, तो इसीलिए कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। तालाबों से उठने वाला धुआँ यानी कि जो आ, कहना चाहिए वो सफ़ेद सफ़ेद धुआँ सा नहीं उठता, फॉग सा जो होता है, उसकी वजह से वो बोल रहे हैं कि तालाबों से उठने वाला धुआँ ऐसा प्रतीत होता है जैसे तालाब क्या हो रहा हो, जल रहा हो। यो जलद यान में विचर विचर था खेलता इंद्रजाल, ठीक है। तो क्या हो रहा है, इन सबको देखकर ऐसा लग रहा है ये सब इंद्र का फैलाया हुआ कोई जाल हो। अब हम जो हैं, ये तो हमारी फिनिश हो गई, तो अब हम अपनी करेंगे नेक्स्ट कविता तोप। बस तीन कविताएं रह गई और फिर हमारा कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस।
तो अब हम करने वाले हैं अपनी कविता तोप। ये कविता किसके द्वारा लिखी गई है? वीरेंद्र डंगवाल जी द्वारा रचित है। चलिए शुरू करते हैं। कंपनी बाग के मुहाने पर रख गए धर रखी गई है यह अठारह सौ सत्तावन की तोप। इसकी होती है बड़ी संभाल, विरासत में मिले कंपनी बाग की तरह साल में चमकाई जाती है दो बार। देखो कंपनी बाग के मुहाने पर, मुहाने का क्या अर्थ होता है? बिल्कुल जो मेन गेट होता है ना वहाँ पे कंपनी बाग, ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया था, हमें कंपनी बाग बनाया था उस समय, ठीक है, उसी की बात हो रही है। और मुहाने होता है प्रवेश द्वार, जो एंट्रेंस होती है जहाँ पर। और कंपनी बाग के मुहाने पर, यानी कंपनी बाग जो है ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बनाया गया था, उसके मेन गेट पर धर रख धर रही गई है, मतलब रखी गई है ये अठारह सौ सत्तावन की तो। और इसकी होती है बड़ी संभाल, इसे बड़े संभाल के साथ रखा जाता है, इसकी बड़ी देखभाल की जाती है बेसिकली, है ना। विरासत में मिले कंपनी बाग की तरह तो देखभाल कैसे की जाती है, जिस तरह से कंपनी बाग की देखभाल की जाती है उसी प्रकार जो है वो इस तोप की भी देखभाल की जाती है। साल में चमकाई जाती है दो बार, तो दो बार कब चमकी जा, चमकाई जाती है भाई? एक बार छब्बीस जनवरी को और एक बार पंद्रह अगस्त को। कंपनी बाग की तरह जिस तरह से कंपनी बाग को भी साल में दो बार चमकाया जाता है, उसी तरह से तोप को भी चमकाया जाता है। सुबह शाम कंपनी बाग में आते हैं बहुत सैलानी। तो सुबह शाम क्या होता है, बहुत सारे लोग, सैलानी कौन होता है? जो दर्श, दर्श, जो दर्शन करने आते हैं, देखने आते हैं, घूमने आते हैं, बेसिकली पर्यटक जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, सुबह शाम यहाँ पर पर्यटक आते हैं, घूमने के लिए लोग आते हैं, टूरिस्ट आते हैं जिसे आप इंग्लिश में बोलते हैं, उन्हें बताती है ये तोप। तो तोप अपने बारे में क्या बताती है कि मैं बड़ी जबर उड़ा दिए मैंने अच्छे अच्छे सूरमाओं के धज्जे। सूरमाओं मतलब बड़े वीरों को मैंने क्या किया, धज्जे उड़ा दिए, उनके चिथड़े उड़ा दिए, और अच्छे अच्छे सूरमाओं के अपने ज़माने में। तो यहाँ पर वो क्या कर रही है बेसिकली अपनी ना अपना गुणगान कर रही है। अब आगे देखते हैं। अब तो अब तो बहरहाल छोटे लड़कों की घुड़सवारी से आ, अगर ये फारिग हो तो उस पर ऊपर बैठकर चिड़िया ही अक्सर कर, अक्सर करती है गपशप। कभी कभी शैतानी में भी वे इसके भीतर घुस भी जाती है, खास करके गौरैया। बड़े ध्यान से समझना, ये बताती हैं कि दरअसल कितनी भी बड़ी तोप क्यों ना हो, एक ना एक दिन तो ऐसा होना ही है कि उसका मुंह बंद हो जाए। तो चलो ये बहुत आसान सी कविता है, बहुत ही। तो अब वो कहती है अब तो बहरहाल, मतलब अब तो फ़िलहाल क्या हो गया है इन दिनों तो अगर मैं खाली होती हूँ ना, मतलब मेरे ऊपर कोई और चिड़िया तोता मैना कोई बंदे नहीं बैठे होते तो मैं खाली होती हूँ, तो क्या हो जाता है, छोटे लड़के मुझ पर आकर घुड़सवारी करते हैं। छोटे लड़कों की घुड़सवारी से अगर मैं फारिग हो जाऊँ, अगर मतलब नॉर्मली मुझ पर छोटे बच्चे घुड़सवारी कर रहे होते हैं, मुझसे खाली खाली हो जाती हूँ तो चिड़िया आकर मेरे ऊपर बैठ के गपशप करती हैं, बातें करती हैं, और कभी कभी तो वो इतनी शैतानी करती हैं, गौरैया जो होती हैं मेरे भीतर ही घुस जाती हैं, है ना, खास करके गौरैया उन्होंने बता रखा है। और ये भी बताती है कि दरअसल तो कितनी भी बड़ी हो, यानी बुराई कितनी भी बड़ी हो, एक ना एक दिन तो उसको समाप्त होना ही होता है। तो अच्छे से हम क्या देख लेते हैं भाई, इसको, इसकी व्याख्या को अच्छे से समझ लेते हैं, पूरी कविता की व्याख्या को एक बार।
कि कंपनी बाग के मुख्य द्वार पर जो क्या है, ये तोप रखी गई है। तोप कब की है भाई? अट्ठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम में ये तोप काम आई थी। इस तोप की बड़ी देखभाल की जाती है, जैसे कंपनी बाग की देखभाल की जाती है, ठीक है। और इन्हें अपने जो पूर्वज हैं, पुरखे हैं, उनके द्वारा मिली हुई धरोहर के रूप में सजाया संवारा जाता है, है ना। जैसे हम एंटीक चीज़ें रखते हैं, वैसे ही तोप भी रखी हुई है। तो इस तोप को भी साल में दो बार चमकाया जाता है, एक बार छब्बीस जनवरी को, एक बार पंद्रह अगस्त को। तो हर रोज़ सुबह क्या होता है, यहाँ पर सुबह शाम वो कहते हैं कि भाई जो सैलानी हैं, जो घूमने आने वाले लोग हैं, वो यहाँ आते हैं और तोप उन्हें अपने बारे में ये बताती है कि भाई आज तो मैं बेकार पड़ी हुई हूँ, लेकिन एक ज़माने में मैंने अच्छे अच्छे शूर शूरवीरों के, अच्छे अच्छे वीरों के क्या किए थे भाई, धज्जियाँ उड़ा दी थी मैंने उनकी। और ये भी बताती है कि आज मेरी स्थिति बहुत ही बुरी है, आज तो पता है क्या हो गया है, जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो बैठकर मेरे ऊपर घुड़सवारी करते हैं और अगर उससे मैं फारिग हो जाती हूँ, यानी कि अगर खाली हो जाती हूँ, जब बच्चे इस पर नहीं होते हैं तो चिड़िया इस पर बैठकर आपस में बातचीत करने लगती है। कभी कभी तो जो शरारती चिड़िया यानी कि गोरैया हैं वो तोप के अंदर घुस भी जाती हैं और वो छोटी सी चिड़िया ऐसा करके हमें ये बताती कि कोई कितना भी शक्तिशाली हो, एक ना एक दिन तो उसका अंत होना निश्चित है। तो इससे आपने क्या समझा कि बुराई कितनी भी बड़ी हो, एक ना एक दिन वो समाप्त हो ही जाती है। अब अगली कविता है हमारी कर चले हम फिदा, ठीक है। तो चलिए आप शुरू करते हैं कर चले हम फिदा। कैफ़ी आज़मी जी द्वारा रचित ये कविता है और ये गीत लिखा गया था उन्नीस सौ जब चौंसठ की आई थिंक ये लड़ाई हो रही थी, जब चीन और हिंदुस्तान की जब लड़ाई हुई थी, है ना, तब इन्होंने ये लिखी थी अपनी कविता कर चले हम फिदा। कविता है ये और अब उसमें गीत के रूप में मतलब एक तरीके से पिक्चर में इसको लिया गया था। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई, नब्ज़ जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे तो खुद गम नहीं, कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। ठीक है, तो चलिए इसका शुरू करते हैं। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर बेसिकली क्या हो रहा है, जो इन कविताओं में ना उस समय का चित्रण किया गया है जब रणभूमि में जो हमारे सैनिक हैं वो देश की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान कर रहे थे। ठीक है, और वो बाकी लोगों से क्या आग्रह कर रहे हैं, वो बाकी लोगों से भी कह रहे हैं कि अब ये जो देश है ना, इसकी रक्षा का भार अन्य सैनिकों पर हम छोड़ के जा रहे हैं। कर चले हम फिदा, हम जो हैं अपनी जान जो है वो फिदा करके जा रहे हैं साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। क्योंकि भाई देखो चीन और भारत का जब युद्ध हो रहा था तो बिल्कुल मौत सर पे खड़ी थी इन लोगों के, तो कहते हैं अब ये वतन जो है तुम्हारे हवाले है। सांस थमती गई, नब्ज़ जमती गई, ये उस समय का वर्णन है। बहुत ज़्यादा ठंड थी तो सांस थम रही थी, मृत्यु बिल्कुल सामने थी, लोग मर रहे थे, तो जीवन की जो आखिरी साँसें हैं वो उन्हें गिन रहे थे। फिर भी उन्होंने कहा, हमने क्या किया, नब्ज़ उनकी जम रही थी ठंड के कारण भी, और सांस थम रही थी, मृत्यु सामने खड़ी है भाई, एक तरीके से गोलियां लग रही हैं, फिर भी बढ़ते कदम को ना रुकने दिया। फिर भी वो कहते हैं हमने अपने बढ़ते कदम को कभी रुकने नहीं दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का यानी हमने देश का जो मान सम्मान है, हिमालय को यहाँ देश के मान सम्मान से आप देखिए तो हमने उसको झुकने नहीं दिया, हमने अपने दुश्मन को हमारी धरती पर नहीं आने दिया। मरते मरते रहा बांकपन साथियों, ठीक है। बांकपन मतलब हमारे अंदर ये जो वीरता का भाव है ना, वो मरते मरते भी रहा। ऐसा नहीं था कि हम मर रहे थे तो हम डर रहे थे, नहीं, ये बांकपन, ये वीरता का भाव हमारे मन में मरते मरते भी रहा। और अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, हम तो जा रहे हैं, ये वतन तुम्हारे हवाले है। जिंदा रहने के मौसम बहुत है, मगर जान देने की रुत रोज़ आती नहीं। तो कवि ये कहते हैं कि भाई ज़िंदा तो ज़िंदगी के लिए तो बहुत सारे मौसम आते हैं, हमने ज़िंदगी तो बहुत मौसमों में देखी है, ठीक है, जीवन तो हमने अभी तक जिया ही है। ज़िंदा रहने के मौसम तो अक्सर आते हैं, पर जान देने की रुत रोज़ आती नहीं। वो कब आई है? वो आज आई है, जब हम अपने देश के रक्षा के लिए सामने खड़े हुए हैं, अपना सर्वस्व बलिदान कर सकते हैं हम अपनी भारत की आन बान शान के लिए, क्योंकि हिमालय को आन बान शान दिखाया है उन्होंने। उन्होंने कहा हमने आन बान शान की रक्षा के लिए अपना सब कुछ बलिदान कर दिया है, लेकिन हम क्या है कि भैया हम जो है शत्रुओं को हमने यहाँ नहीं आने दिया। और ज़िंदा रहने के मौसम तो बहुत आते हैं, वो बताते हैं जीवन में ऐशो आराम की ज़िंदगी तो सभी गुजार पाएंगे, परंतु देश के लिए मरने के मौके कभी कभार आते हैं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे वो जवानी जो खूब से नहाती नहीं, है ना। हुस्न मतलब सुंदरता और रुसवा मतलब करना, बदनाम करना। तो आप अपनी सुंदरता को, अपने इश्क को, अगर आप जैसे मतलब वो कहते हैं जवानी में बोल सकते हैं हम आपको कि अपने अपनी हुस्न को, अपने इश्क को बिल्कुल रुसवा किया है। ऐसे यौवन का बेसिकली क्या मतलब है, ऐसी जवानी का क्या है? तो बिल्कुल व्यर्थ है जो केवल प्रेम और सुंदरता में ही डूबा रहे, राइट। सैनिकों को कहा जा रहा है कि अगर आप किसी स्त्री के प्रेम को समझ लो इस तरीके से कि स्त्री के प्रेम में और सुंदरता में ही डूबे रहे, तो ऐसी जवानी का कोई लाभ नहीं है, ऐसी जवानी पे धिक्कार है जो बिल्कुल देश के काम ही नहीं। वो जवानी भी क्या जो खून में नहाती नहीं, बेसिकली देश के काम नहीं आती। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और यहाँ पर दुल्हन क्यों कहा गया, जैसे कि भी दुल्हन जो होती है वो लाल जोड़े में सजती है, तो वैसे ही आज हमारी धरती जो है वीरों की लाल खून से सजी हुई है, पूरी उनसे सजी हुई है, ठीक है, खून से सनी हुई है, अर्थात सजी हुई है। और इसी तरीके से जैसे दुल्हन की लाज की रक्षा करी जाती है ना, ठीक है, तो वैसे ही हमें कहा जा रहा है कि हमें भी अपनी धरती की माँ की रक्षा करनी है, भारत ये हमारे भारतीयों का कर्तव्य है, ठीक है। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, क्योंकि हम तो अब मर रहे हैं तो ये वतन अब तुम्हारे हवाले रहा। कुर्बानियों की ना वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। वो कहते हैं कि हम जो इतनी अपनी कुर्बानी दे रहे हैं, इस तरह की जो राह है भाई हमारे मरने के बाद वीरान नहीं होनी चाहिए, यानी कि नए नए लोग जो है वो उनसे मतलब वो आग्रह कर रहे हैं कि भाई देशवासियों से और बाकी के सैनिकों से कि आप भी जो है बलिदान देने के लिए, अपना रक्त बहाने के लिए जो है वो तैयार रहिए। ऐसा नहीं हो कि मतलब हम मर जाएं तो नए नए काफिले ना आए, नए नए ग्रुप के लोग ना आए, है ना, नए आगे जो लोग हैं देशवासी वो आगे ना आए। तो हमारी जो कुर्बानियाँ हैं, जो हमारे बलिदान हैं, वो कभी भी ख़राब नहीं जाने चाहिए। और काफिला कहा जाता है यात्रियों के समूह को। तो कवि इन पंक्तियों में यही कहता है कि देश पर मर मिटने वाले कभी कभी आ, की कमी कभी नहीं होनी चाहिए, ये राह कभी भी सूनी नहीं होनी चाहिए, बल्कि नए नए जो वीर हैं उनके झुंड जो हैं वो आगे आने चाहिए देश की रक्षा के लिए। ठीक है, तुम सजाते ही रहना नए काफिले, तुम नए नए झुंड लेकर आगे आते रहना। फतह का जश्न इस जश्न के बाद है, यानी कि जीत का जश्न होगा। इसके बाद जब हम युद्ध जीत जाएंगे है ना, फिर तो जीत का जश्न ही होने वाला है। हम खुशी मनाएंगे, हम उत्सव मनाएंगे। जब दुश्मन हमसे हार जाएगा, हम दुश्मन से जीत जाएंगे तो हम खुशी मनाएंगे। तो ज़िंदगी मौत से मिल रही है कि गले, ऐसे क्यों कह रहा है? क्योंकि भाई देखो मृत्यु बिल्कुल सामने उन्हें दिखाई दे रही है, ज़िंदगी जो है आज मौत से मिल रही है गले, आज वो कुर्बान हो रहे हैं अपने देश के लिए। और फिर आगे क्या कहते हैं, बांध लो अपने सर पे कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो वो कहते हैं कि अपने सर पर जो है मर मिटने के लिए तैयार हो जाओ, अपने सर पर कफन बांध लो, आज तुम तैयार रहो भारत माता के लिए अपनी कुर्बानी देने के लिए। आज भारत माता तुमसे क्या चाहती हैं कि भाई तुम जो है उनकी रक्षा करो, है ना, और ये तुम्हारा फ़र्ज़ है बेसिकली देश पर शहीद होने के लिए। बेसिकली वो कह रहे हैं कि भाई तैयार हो जाओ, अन्य सैनिकों को वो देश सौंप कर जा रहे हैं। खींच दो अपने, खींच दो अपने खून से ज़मीन पर लकीर, इस तरफ आने पाए न रावण कोई। ठीक है, जैसे रावण जो था वो सीता जी को जब किडनैप करने के लिए आया था, अपहरण उनका करने के लिए आए थे, तो लक्ष्मण जी उसके पहले ही जब आभास उनको था कि कुछ गड़बड़ है, तो वो सीता जी को एक लक्ष्मण रेखा के अंदर बंद करके गए थे कि उन्होंने कहा था इससे बाहर आप मत आइएगा। ऐसे ही रावण को यहाँ हमारे दुश्मन को दिखाया गया है, चीन के लोगों को दिखाया गया है कि भाई कोई भी जो दुश्मन है यहाँ नहीं आना चाहिए, तो अपने खून से आप जो है वो लकीर बना दीजिए, बेसिकली अपने खून की परवाह मत कीजिए, मर मिटने के लिए तैयार रहिए और तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, छूना पाए सीता का दामन कोई। सीता यहाँ हमारी धरती के लिए कहा गया है, तो मतलब कुछ भी करना पड़े आपको उनके हाथ तोड़ दो जो दुश्मन हमारी धरती पर आए और हमारी धरती के ऊपर, जैसे हमारी सीता माता का कोई दामन छुएगा तो क्या करेगा, कि है ना उसको जला के खाक कर देगा, तोड़ देगा उसका हाथ। ऐसे ही उन्होंने बोला है राम भी तुम, तुम ही लक्ष्मण साथी हो, कि वो बोल रहे हैं कि भाई तुम ही तो राम हो, तुम ही तो लक्ष्मण हो। जैसे सीता माता की रक्षा के लिए राम और लक्ष्मण थे, ऐसे ही अपनी धरती की रक्षा के लिए तुम लोग हो। तो अब ये जो वतन है तुम्हारे हवाले है। ठीक है, तो कवि इन पंक्तियों में यही कहना चाहता है कि भाई देश पर मर मिटने के लिए तैयार हो जाओ, उन मरने मिटने वालों की कभी कमी नहीं होनी चाहिए और ये राह कभी भी सूनी नहीं होनी चाहिए, बल्कि नए नए वीरों के झुंड को, नए नए काफिलों को आगे आना चाहिए देश की रक्षा के लिए। और जब हम दुश्मन से जीत जाएंगे तो हम क्या करेंगे भाई, हम खूब खुशी का उत्सव मनाएंगे, मगर इसके पहले हमें बलिदान देना होगा, बलिदान होंगे, उनका उत्सव मनाना पड़ेगा, है ना। बिना जान दिए तो हमें आज़ादी इस तरीके से नहीं, आज़ादी नहीं हमारी ज़मीन पे आ, हम आ, कहना चाहिए कि अपनी ज़मीन पर हमें किसी को पैर नहीं रखने देना चाहिए। आज कुर्बान होने वाला जो जीवन है हमारा, ये मृत्यु के गले लग रहा है, बिल्कुल मृत्यु हमारे सामने है। कवि ने देशवासियों से यही आग्रह किया, यही निवेदन किया है कि अपने सिर पर अब कफन बांध लो और मरने मिटने के लिए तैयार हो जाओ। आज देश जो है, भारत माता जो है वो कुर्बानी मांगती है और हमें यह कुर्बानी देनी ही होगी, क्योंकि हम अपने देश की रक्षा करने के लिए हम ही जो है वो राम हैं, हम ही जो लक्ष्मण हैं, और रावण रूपी जो हमारा दुश्मन है उसको हम कभी भी अपने अंदर, धरती के अंदर पैर नहीं रखने देंगे। एंड अब जो है हमारी लास्ट जो है वो बचेगी आत्मत्राण, तो हम करते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।
तो आत्मत्राण कविता किसके द्वारा रचित है? भाई ये रविंद्रनाथ ठाकुर जी द्वारा रचित कविता है। जो शुरू करते हैं, ये हमारी आखिरी कविता है इस पार्ट मतलब इस पूरे सिलेबस की कहना चाहिए। विपदाओं से मुझे बचाओ, यह मेरी प्रार्थना नहीं। केवल इतना हो करुणा में, कभी ना विपदा में पाऊँ भय। दुख ताप से व्यथित चित्त को ना दो सांत्वना नहीं सही, पर इतना होवे करुणा में कि दुख को मैं कर सकूँ सदा जय। कोई कहीं सहायक ना मिले तो अपना बल पौरुष ना हिले, हानि उठानी पड़े जगत में, लाभ अगर वंचना रही तो भी मन में ना मानुष है, मेरा त्राण करो अनुदित, तुम यह मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना होवे करुणा में कि तरने की शक्ति हो अनामय। पहले इतना कर देते हैं। विपदाओं से मुझे बचाओ, विपदाओं से यानी कि मुझे जो है परेशानियों और मुसीबतों से आप बचाओ। करुणा में किसे कहा जा रहा है भाई? या भगवान को, कि विपदाओं से मुझे परेशानियों से बचाओ और मेरे जीवन में कोई संकट ही ना आए, ऐसी मेरी कोई प्रार्थना आपसे नहीं है। लेकिन केवल इतना हो करुणा में, हे भगवान बस इतना कर देना कि कभी ना विपदा में पाऊँ भय, कि कभी भी मुझ पर कोई संकट आए तो मुझे भय ना हो, है ना, मुझे डर ना लगे, मैं उससे अपने आप स्वयं जो है वो पार लगा सकूँ। अपनी दुख ताप से व्यथित चित्त को ना दो सांत्वना नहीं सही। दुख ताप से यानी कि कष्ट की पीड़ा से परेशान मेरे मन को, है ना, जब जीवन में कभी संकट आते हैं, कष्ट आते हैं, तो डेफिनेटली आपका दिल जो है वो परेशान होता है, तो कष्ट की पीड़ा होती है आपको, चित्त मतलब मन, तो अगर मेरा मन जो है बहुत ही ज़्यादा कष्ट की पीड़ा से दुखी है, परेशान है, तो भी मुझे सांत्वना नहीं दे रहे हो तो कोई बात नहीं, कोई सांत्वना देने वाला नहीं है तो भी सही है, आप भी सांत्वना ना दो तो भी सही है। सांत्वना देना क्या होता है भाई, सब कुछ ठीक हो जाएगा, दिलासा देने वाला ऐसा तो भी सही है, पर इतना होवे करुणा में, पर इतना कर देना हे प्रभु कि दुख को मैं कर सकूं सदा जय, मैं दुख पर हमेशा क्या कर सकूं भाई, विजय प्राप्त कर सकूं। कोई कहीं सहायक ना मिले तो अपना बल पौरुष ना हिले। अगर मुझे कोई कहीं सहायता करने वाला नहीं भी मिलता है तो भी मेरा जो बल है, मेरा जो पौरुष, पौरुष कहना चाहिए, पराक्रम जो है वो मेरा कभी भी कम नहीं होना चाहिए, उसका नाश नहीं होना चाहिए। तो भी ना मन में ना मानुष है, सॉरी, हानि उठानी पड़े जगत में, लाभ अगर वंचना रही, अगर मुझे मान लीजिए कि भाई हानि भी उठानी पड़े और लाभ से मैं वंचित भी रह जाऊँ, मुझे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कुछ फ़ायदे ना भी हों तो भी क्या है प्रभु, मेरा जो मैं शय नहीं मानूँ, मैं हार नहीं मानूँ बेसिकली, ठीक है। तो इन पंक्तियों में कभी रविन्द्रनाथ ठाकुर आपसे क्या कहते हैं, ईश्वर से यही तो प्रार्थना कर रहे हैं कि मेरी प्रार्थना यही है कि आप प्रतिदिन जो है मुझे भय से दूर रखें, केवल है ना, आप अगर मुझे कितना भी परेशानी क्यों ना हो, मतलब मुझे ना डर नहीं लगना चाहिए। इन पंक्तियों में रविन्द्रनाथ ठाकुर ये प्रार्थना कर रहे हैं कि प्रभु मेरे दुखों और कष्टों को मुझे बचाओ, ऐसा मैं कोई तुमसे प्रार्थना नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं तो सिर्फ इतना चाहता हूँ कि भाई जो भी मेरे जीवन में दुख आए, तकलीफ आए, मुझे इतनी तो शक्ति दे दो कि मैं उन्हें झेलने की क्षमता रख सकूँ और कष्टों के समय में भी मैं बिल्कुल मुझे डर ना लगे, मैं उनका सामना कर सकूँ। दुख की जो भी पीड़ा होती है, जो मेरे मन में जो मेरा दुख होगा, उससे जो मुझे भी कष्ट होगा, आप मुझे हौसला नहीं दे रहे हैं, कोई बात नहीं, आप हौसला मत दो, बस प्रभु मुझे इतना कर दो कि मुझे इतना आत्मविश्वास से मुझे भर दो, मेरे अंदर इतना नहीं ना कॉन्फिडेंस मुझे दे दो कि मैं हर कष्ट पर जो है वो जीत हासिल कर सकूँ। कष्टों में कहीं कोई भी सहायता करने वाला मुझे नहीं मिल रहा, अगर मेरी परेशानियों में मुझे मेरे साथ देने वाला भी कोई नहीं मिल रहा तो भी कोई बात नहीं है। ऐसी स्थिति में भी मेरा बस ये है कि मेरा पराक्रम कभी कम नहीं होना चाहिए, मेरा बल पौरुष जो है कभी भी नहीं कम होना चाहिए।
और वो कह रहे हैं कि अगर मुझे कभी हानि भी उठानी पड़े जीवन में, संसार में, और मैं लाभ से हमेशा वंचित भी रह जाऊँ मतलब मुझे जीवन में कुछ बहुत ज़्यादा धन दौलत ना मिले, मुझे कोई लाभ ना मिले तो भी कोई बात नहीं, पर मेरे मन की जो शक्ति है उसका जो है कभी भी हास नहीं होना चाहिए, क्षय नहीं होना चाहिए। मेरा त्राण करो अनुदिन तुम, यह मेरी प्रार्थना नहीं, बस इतना होवे करुणा में कि तरने की शक्ति हो अनाम तुम मेरा त्राण करो अनुदिन अनुदिन मुझे क्या करो, त्राण करो मतलब बेसिकली क्या करो भाई, तुम मुझे भय से मुक्ति करो, है ना। आत्मत्राण क्या होता है? आत्मा को भय से मुक्त रखना। तो क्या कहते हैं रविन्द्रनाथ ठाकुर जी कि भाई ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि आपसे प्रार्थना क्या है कि आप प्रतिदिन मुझे भय से दूर रखो, मेरा त्राण करो अनुदिन। अनुदिन माने रोज, है ना। तो मेरी प्रार्थना तो यही कि आप प्रतिदिन मुझे बस भय से दूर रखो, मुझे डर नहीं लगना चाहिए, तरने की हो शक्ति अनाम है। और मुझे ना कोई भी जो दुख आए उससे तरने की, उससे बाहर निकलने की जो है उसमें मेरे अंदर शक्ति अनामय होनी चाहिए। अनुनय करना मतलब क्या? अनामय मतलब मुझे रोग रहित रखो, है ना। तो भाई मेरे को स्वस्थ बनाओ बेसिकली आप मुझे, सो that मैं कोई भी परेशानियाँ जो है वो बर्दाश्त कर सकूँ, ठीक है। तो वो यही कहते हैं कि आप मुझे केवल निरोगी रखें, मुझे स्वस्थ रखें, ताकि मैं अपनी शक्ति के सहारे ही संसार रूपी सागर को पार कर सकूँ। केवल इतना रखना अनुनय है। अनुनय रखना मतलब क्या होता है भाई बताओ, अनुनय का क्या अर्थ होता है? अनुनय का अर्थ होता है मुझे रोग रहित रखना, है ना। केवल इतना रखना अनुनय मतलब मुझे रोग रहित रखना कि वहन मैं कर सकूँ सब कुछ निर्भय तरीके से, है ना। परेशानियों को नत शिर होकर सुख के दिन में तब मुख पहचानूं छिन छिन में, इंपॉर्टेंट लाइन है। नत शिर होकर, नत शिर होकर मतलब सिर झुकाकर, ठीक है, सिर झुकाकर होता है। और क्या करूँ कि भाई जब मेरे ना सुख के दिन हो तब भी मैं आपका सिर झुकाकर जो एक तरीके से सम्मान करूँ, है ना, आपसे प्रार्थना करूँ, आपके पे मेरा विश्वास बना रहे, है ना। आगे देखो, मेरे कष्टों का भार को भले ही कम ना करो, ना मुझे तसल्ली दो, लेकिन बस मेरी इतनी प्रार्थना है कि मेरे को ना निर्भयता से आप पूरी तरह से भर दो, ताकि सारी परेशानियों को मैं डट के सामना कर सकूँ। नत शिर होकर वाली लाइनों का अर्थ यही होता है भाई सुख के दिनों में भी मैं आपको क्षण क्षण के लिए भी ना भूलूँ, किसी भी क्षण में आपको नहीं भूलूँ, हर क्षण में आपको याद करूँ, चाहे है ना। और दुख से भरी रात में तो डेफिनेटली दुख रात्रि में तो करे वंचना, जिस मेरी जिस दिन निखिल मही। और दुख रात्रि में भी क्या होता है भाई, दुख में तो सभी याद करते हैं बेसिकली, वो यही कह रहे हैं कि दुख भी से भरी हुई रातें भी अगर हो तो कोई मेरी मदद करने वाला ना भी हो तो भी प्रभु क्या है, मेरे मन में आपके प्रति कोई संदेह ना आए, है ना। ऐसा नहीं हो कि मुझे कोई आप पे संदेह हो जाए कि भगवान तो है ही नहीं, मुझे इतना दुख दे दिया। दुख रात्रि में करे वंचना मेरी जिस दिन निखिल मही, उस दिन ऐसा हो करुणा में कि तुम पर नहीं मुझे कोई संशय ना करूँ। अगर दुखों में मेरा कोई साथ देने वाला नहीं भी हो, सुख के दिनों में देखो आपको हर क्षण क्षण में आपको याद रखूँ, है ना, भूलूँ नहीं, अर्थात हर क्षण आपको याद करूँ। और दुख की भरी रातों में भी अगर कोई मेरी मदद नहीं करता तो प्रभु मेरे मन में आपके प्रति कोई संदेह नहीं होना चाहिए, आपकी शक्ति पर मुझे कोई संदेह नहीं होना चाहिए। तो लगभग हमने सवा घंटे में अपनी सारी कविताएं जो है समाप्त कर ली हैं और इसका जो अनुवाद किया गया था वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इसका अनुवाद किया जो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए that's all in this video, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की हेल्प करना। Thank you.